नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो जैसे कि हमारी एनक्लेक्स जो सीरीज है दोस्तों वो चल रही है, आज हमारी सोलहवीं क्लास है और हम क्वेश्चन नंबर 151 से लेकर और 160 तक आज पढ़ेंगे। तो लगभग ओबीजी के अंदर हमारी दोस्तों मैंने देखा है, जैसे जो क्वेश्चन हैं वो 350 हैं, बट उनमें से कई सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसमें सेलेक्ट ऑल द अप्लाई वाले हैं, मतलब मल्टीपल आंसर्स आते हैं ना, तो वो हमारे एग्जाम में आते नहीं है, तो मैंने उन जो क्वेश्चन हैं उनको एक्सक्लूड कर रखा है इससे। तो लगभग हमारी ऐसे मान लो कि टोटल जो क्लास होंगी दोस्तों वो लगभग 30 क्लास होंगी हमारी, तो लगभग हम 50% जो सिलेबस है वो अपना कंप्लीट कर चुके हैं। और कम से कम 4-5 ऐसी क्लास हैं जिसके अंदर न्यूबॉर्न से रिलेटेड है, जो न्यूबॉर्न केयर आती है उससे रिलेटेड है, जो कि ओबीजी का पार्ट है नहीं। वैसे न्यूबॉर्न जो केयर है, इतने सारे जो क्वेश्चन है वो रिलेटेड है पीडियाट्रिक से। तो मैं कोशिश करूंगा कि हो सके तो मैं भाई पहले पीडियाट्रिक को पढ़ा के उसको करवा दूं, या फिर आप लोग अगर कहोगे कि सर साथ में करवा दो, कंप्लीट ही करवा दो, तो फिर मैं कंप्लीट ही करवा दूंगा, ठीक है। जैसा आपको अच्छा लगे उसके अकॉर्डिंग कर लेंगे। उससे ये है कि हमारी 4-5 क्लासें कम हो जाएंगी और लगभग हमारे 10 दिन के अंदर फिर पूरा सिलेबस हो जाएगा। तो चलो हम डिस्कस करते हैं। हमारी क्लासेस काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं दोस्तों। मैं इस वे में कह रहा हूँ कि ऐसे नहीं कि आप 10 क्वेश्चंस करते हो, मैं आपको लगभग पूरा सिलेबस करवाऊंगा। मैंने आपको कहा है कि मैं लगभग आपको 70 टू 80% जो सिलेबस मैं आपको लगभग करवा दूंगा। तो मैंने आपको कितनी सारी चीज़ें बताई हैं, परप्यूरियम आया है हमारा, उसके बारे में बात की, अगर ब्रेस्ट फीडिंग आता है तो वहाँ पर हमने उसके बारे में बात की, पिछली जो क्लासेस थी उसमें हमने कितनी चीज़ों के बारे में पढ़ा। ऐसे ही देखो, अगर आप ये दो, दो आज क्लास में मैं मेन फोकस करूंगा प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन और मल्टीपल प्रेगनेंसी। अगर आप इनको पढ़ने बैठो ना तो एक डेढ़ घंटा तो एक क्लास ले लेती है, लेकिन मैं इसलिए इनको जो, जो क्वेश्चन है उसको लिख के लाता हूँ ताकि सा, सामने मैं क्या लिख दूँ, सीधा इसका आंसर लिख दूँ, उससे आपको फायदा मिलता है। एक हम जो कीगल एक्सरसाइजेज हैं दोस्तों, इनके बारे में भी आज क्या करेंगे, बात करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों ही। प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन सच में ओबीजी की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो डिजीजेज हैं that occur during the pregnancy, उनमें से one of the most important disease आती है ये, ठीक है। और मल्टीपल प्रेगनेंसी में भी क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। तो इस, इस वे से आज की जो क्लास है हमारी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है और काफ़ी सारी नॉलेज के बारे में हम क्या करेंगे आज डिस्कस करेंगे इनसे रिलेटेड। तो चलो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए। पहला जो क्वेश्चन हमारे सामने दोस्तों वो है, ये क्वेश्चन 3 बार आ चुका, ये क्वेश्चन दोस्तों 3 बार आ चुका है, ये तीसरी बार आ रहा है, बस लैंग्वेज थोड़ी चेंज हो जाती है। दो बार तो एकदम साथ साथ ही आ गया था, जिसमें बात की थी कि भाई अगर यूट्रस जो है दोस्तों वो थोड़ा बोगी हो और राइट साइड क्या हो जाए वो डाइवर्टेड या शिफ्टेड हो जाती है, तो क्या रीजन होता है, बताओ क्या रीजन होता है। तो मैंने आपको ये बता रखा है। तो सेम वही क्वेश्चन है, बस फिर से लैंग्वेज चेंज कर दी। तो तीन क्वेश्चन तो ऐसे हो गए जो हमारे बिल्कुल क्या है, सिंपल है। देखो क्वेश्चन है, when palpating a client's fundus, हम क्लाइंट का जो फंडस है दोस्तों उसको हमने क्या कर रहे हैं, हम उसको पाल्पेट कर रहे हैं, ठीक है। हमने पाल्पेट करके उसको देख रहे हैं।
कब कर रहे हैं? सेकंड पोस्टपार्टम डे, ठीक है, दूसरा जो पोस्टपार्टम डे है उस दिन कर रहे हैं। A nurse identifies that it is above the umbilicus, ये क्या है दोस्तों? अबोव the umbilicus है and displace to the right, right side क्या हो गया दोस्तों? डिस्प्लेस्ड हो गया। तो नर्स क्या कंक्लूड करेगी? चलो एक बार इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। मैंने आपको कई बार बताया वैसे, कभी भी दोस्तों यूरिनरी ब्लैडर अगर है, यूरिनरी ब्लैडर जब फुल हो जाता है, यूरिनरी ब्लैडर क्या हो जाता है? फुल हो जाता है, तो ये डिस्टेंशन कोज करवाता है, ठीक है, या फिर इसको हम बोल सकते हैं डिस्टेंडेड ब्लैडर। फुल होते ही ब्लैडर क्या हो जाएगा? डिस्टेंडेड हो जाएगा, मतलब भर जाएगा, तो अपनी जगह से वो आगे की साइड फैलेगा, ठीक है, तो इसे हम डिस्टेंडेड ब्लैडर कहेंगे। डिस्टेंडेड ब्लैडर अगर हो गया दोस्तों तो उसके कारण दो चीजें होंगी। एक तो जो यूट्रस है वो थोड़ा सा क्या हो जाएगा? बोगी हो जाएगा, बोगी यूट्रस। और दूसरी चीज मैंने आपको बताई थी क्या होगा, ये शिफ्ट हो जाएगा, यूट्रस जो है या फंडस जो है वो शिफ्ट होगा right side, fundus shifted to right side, shifted to right side, right side क्या हो जाएगा, ये शिफ्ट हो जाएगा। ये दो चीजें होती हैं। फिर इसके बाद मैंने आपको बताया था कि इसका ट्रीटमेंट क्या करोगे, तो दोस्तों ब्लैडर फुल है तो ब्लैडर को खाली करो, तो आप क्या करवाओगे, प्रमोट फॉर यूरिनेशन, आप उसको बाथरूम में लेके जाओगे, भाई यूरिनेशन करो, आप यूरिन करो, promote for urination, for urination. अगर मान लो फिर भी क्लाइंट नहीं कर पा रहा, क्लाइंट फेल हो गया मतलब ऐसा करने से, तो फिर हम क्या करेंगे, फोलेज कैथेटराइजेशन करेंगे। फोलेज कैथेटराइजेशन आपको रट गए होंगे अब तो ये, क्योंकि मैंने कई बार इस क्वेश्चन को तीसरी बार आ रहा है ये, तो अच्छे से समझाया मैंने आपको। और फोलेज कैथेटराइजेशन करने के बाद में फिर हम क्या करेंगे दोस्तों, फंडल मसाज देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, फंडल मसाज देंगे कि यूट्रस अभी भी जो फंडस है दोस्तों वो बोगी नहीं हो लग रहा हो, मसाज करने पर वो फिर्म हो जाना चाहिए, ठीक है। फिर्म हो गया तो ठीक है, अगर नहीं हुआ, if not firm, it if not firm and still boggy, and still boggy, तो फिर हम, हमें क्या करना पड़ेगा, जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है उसे क्या करना पड़ेगा, नोटिफाई करना पड़ेगा। तो क्यों, क्योंकि हमें डोज बढ़वानी पड़ेगी, तो नोटिफाई the ऐसी। फिर, फिर हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे, मतलब हम कह नहीं भाई होगा ही, लेकिन हम एक्सपेक्ट करेंगे कि expect the increase dose of oxytocin, increase dose of oxytocin, भाई ऑक्सीटोसिन की जो डोज है वो क्या की जाएगी, इंक्रीज की जाएगी, ठीक है। तो ये पूरा एक पैटर्न है, इससे कई सारे क्वेश्चंस आपके सोल्व हो जाएंगे, शायद तीन चार क्वेश्चन ऐसे हैं, तीन तो बिल्कुल सिंपल ही है जिसमें डायरेक्टली बताया गया है। तो सिंपल सा इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों कि क्या कारण हो सकता है इसका, तो बताओ। ऑप्शन में दे रखा है कि the bladder has become over distended, कि जो ब्लैडर है वो दोस्तों क्या हो गया, ओवर डिस्टेंडेड हो गया है, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहला जो ऑप्शन है दोस्तों वो क्या कह रहा है कि there is a slow rate of involution, कि भाई इन्वोल्यूशन की जो रेट है ना दोस्तों वो क्या है, स्लो है। इन्वोल्यूशन एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस के द्वारा जो हमारे बॉडी के बॉडी के टिश्यूज हैं या ऑर्गन्स हैं वो वापस से रिवर्ट बैक होते हैं प्री प्रेग्नेंट स्टेज के अंदर, ठीक है। मतलब कि प्रेगनेंसी के अंदर चेंजेस जो होते हैं वो वापस से सही होने लगते हैं, अप्रोक्सीमेटली होता है, पूरा नहीं होता। वो जो प्रोसेस है, ध्यान रखना, एक, एक डिफरेंस जरूर याद रखना दोस्तों, एक होता है प्रोसेस, एक होता है टाइम। जिस प्रोसेस के द्वारा जो ऑर्गन्स वापस आते हैं उसे हम इन्वोल्यूशन बोलते हैं, और जिस टाइम पीरियड में वापस आते हैं उसे हम परपीरियम बोलते हैं, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, परपीरियम बोलते हैं। ये ध्यान रख लेना आप। अगर इन्वोल्यूशन नहीं हो पा रहा तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, सब इन्वोल्यूशन के नाम से जानते हैं। तो ये कह रहा है कि भाई स्लो रेट ऑफ इन्वोल्यूशन है, तो स्लो रेट ऑफ इन्वोल्यूशन में सिर्फ इसमें एक ही साइन दे रखा है, इस एक साइन से हम नहीं पता लगा सकते। कई सारे दोस्तों इसके अंदर क्या आते हैं, साइन आते हैं। जैसे मान लो कि इसके अलावा पेशेंट को क्या होगा दोस्तों, ब्लीडिंग, ब्लीडिंग भी होगी, यूट्रस सॉफ्ट है वो दिखा रखा है, तो यूट्रस जो है दोस्तों वो क्या रहेगा, सॉफ्ट रहेगा। इसके अलावा जो, जो यूट्रस है वो अबोव द अम्बिलिकस इसमें है, इसमें भी रहेगा, अबोव द अम्बिलिकस भी होगा, अम्बिलिकस होगा, ठीक है। इसके अलावा क्या हो सकता है दोस्तों, इसके अंदर पेशेंट के अंदर एक्चुअली में इस कंडीशन के अंदर पेन भी देखने को मिल सकता है। क्या देखने को मिल सकता है, पेन। इसके अलावा सब इन्वोल्यूशन का एक रीजन खुद फीवर है, तो इसके अलावा फीवर देखने को मिल सकता है, इन्फेक्शंस देखने को मिल सकते हैं। तो ये सारे जो साइंस है ये किस चीज को सजेस्ट करते हैं कि पेल्विक ये जो इन्वोल्यूशन हो रहा है। लेकिन इसमें सिर्फ दो ही रीजन दे रखे हैं हमें, ब्लीडिंग हमें दे नहीं रखी है तो इसे हम समझ नहीं सकते। दूसरा, यूट्रस कभी भी राइट साइड शिफ्टेड नहीं होगा। अगर सब इन्वोल्यूशन है तो उसमें राइट साइड नहीं होगा। राइट साइड शिफ्टेड होने का जो कारण होता है वो कौन सा होता है, ब्लैडर होता है। वो क्या होता है, ब्लैडर होता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा दैट विल बी ब्लैडर। अब ये ऑप्शन हो गया गलत। दूसरा दे रखा है there are retained placental fragments. अगर रिटेन्ड प्लासेंटल फ्रेगमेंट्स होते हैं तो दोस्तों इस कंडीशन के अंदर हैवी ब्लीडिंग देखने को मिलती है। क्या देखने को मिलती है, हैवी ब्लीडिंग देखने को मिलती है। तो यहाँ पर हमें कोई भी ऐसी चीज सजेस्ट नहीं की गई है जिसमें ये बताया गया हो कि उस पेशेंट को हैवी ब्लीडिंग हो रही है। नेक्स्ट दोस्तों, the uterine ligaments are over stretched. जो यूट्रस के जो लिगामेंट्स होते हैं दोस्तों वो क्या हो गए हैं, ज्यादा स्ट्रेच हो गए हैं। ज्यादा क्या हो गया, स्ट्रेच हो गए। जब यूट्रस के लिगामेंट स्ट्रेच होते हैं ना, उसके कारण क्या होता है, उसके कारण कई चीजें होती हैं। जैसे एक तो देखो पेल्विक प्रेशर फील होता है फीमेल को, फीमेल को ऐसे प्रेशर, पेल्विक जो जगह है हमारी पेल्विक कैविटी उसके अंदर प्रेशर फील होगा। इसके अलावा पेन भी फील हो सकता है, पेल्विक पेन फील हो सकता है। और एक उसको ऐसा फील होगा कि जैसे, जैसे जो यूट्राइन लिगामेंट अगर मान लो दोस्तों अगर वो स्ट्रेंथन नहीं है, अगर वो ओवर स्ट्रेच हो रहे हैं तो यूट्राइन प्रोलैप्स के जो चांसेस वो क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो फीमेल को ऐसे चीजों को देख something is coming out, feeling of something is coming out, ये कि कुछ बाहर आ रहा है, feeling of something is coming out, something is coming out या डिसेंडिंग, coming out. तो ब्रैकेट में लिख लेना किसका, किसका, किस चीज को दिखा रहा है, प्रोलैप्स को दिखा रहा है। भाई जिस, जिन लिगामेंट्स ने यूट्रस को थाम रखा है, रोक रखा है एक जगह पे, वो ही कमजोर हो गए, वो ओवर स्ट्रेच्ड हो गए, तो वो यूट्रस अपनी जगह से क्या हो सकता है, नीचे की तरफ डिसेंड हो सकता है। उसे हम यूट्राइन प्रोलैप्स बोलते हैं, जिसके बारे में हमने एक क्लास में बात भी की थी। तो जो feeling of something is coming out है, ये फीलिंग होगी, पेल्विक पेन होगा, पेल्विक प्रेशर होगा। तो इनमें से हमें कोई भी साइन दे रखा है, नहीं दे रखा, तो ये यूट्राइन जो लिगामेंट है ओवर स्ट्रेच्ड है, ये भी इस चीज को क्या नहीं करते, सजेस्ट नहीं करते। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा that will be the bladder has over distended. लिख लो अब इसको, चाहिए साइन आप याद करना नहीं मत करना, ठीक है, लेकिन बस मैं वैसे आपको बता रहा हूं कि भाई ये होता है, इसमें जरूरी नहीं है कि आप इसको याद ही करो। अब हम देखते हैं इसके अंदर कि इसको हम किस प्रकार से लिख सकते हैं। तो इसको आप इस प्रकार से इसको लिख लो कि अगर, अगर अम्बिलिकस लेवल से सीधा लिखो आप इसको, इतना टफ मत लिखो, इसको ऐसे लिखो कि अगर फंडस जो है, अगर fundus, fundus right side shift हो गया है, राइट साइड शिफ्ट हो गया है, शिफ्ट हो गया है तथा, तथा यूट्रस बोगी फील हो रहा है, फील हो रहा है, तो यह, तो यह डिस्टेंडेड ब्लैडर को, तो यह डिस्टेंडेड, डिस्टेंडेड ब्लैडर को, डिस्टेंडेड ब्लैडर को सजेस्ट करता है, सजेस्ट करता है। तो ये इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों हमारे सामने वो है कि a nurse examines a client who is, who just had a caesarean birth. एक क्लाइंट है दोस्तों, उसको क्या हुआ है, सिजेरियन बर्थ हुआ है। It is a 3 days since the birth and the client is about to be discharged. ठीक है, पेशेंट एडमिट था, लगभग 3 दिन हो गए हैं और उसको आगे क्या करने वाले हैं दोस्तों, हम डिस्चार्ज करने वाले हैं। वेजाइनल डिलीवरी के अंदर हम दूसरे से तीसरे दिन कर देते हैं और सिजेरियन के लगभग हम चौथे से पांचवें दिन क्या कर देते हैं, डिस्चार्ज कर देते हैं। Where does the nurse expect the fundus to be located? तो नर्स कहाँ एक्सपेक्ट करेगी? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको करवा रखा है, याद करो आप, मैंने आपको बताया था कि दोस्तों पूरी चीजें बता रखी थी कि इमीडिएटली कहाँ होगा, उसके बाद कहाँ होगा, तो ये सारा मैंने आपको बता रखा है। तो मैंने आपको बताया था कि इमीडिएटली कहाँ मिलेगा, ये अम्बिलिकस पे मिलेगा। जबकि मैंने ये भी बताया था कि mosby के अंदर ये लिखा हुआ है कि ये मिडवे में मिलेगा अम्बिलिकस और सिम्फाइसिस प्यूबिस के, जो कि सही नहीं है। क्यों सही क्या है दोस्तों, ये अम्बिलिकस पे मिलता है, फिर धीरे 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 ये एक एक फिंगर, वन फिंगर विथ, या फिर अम्बिलिकस नहीं लिखाएगा तो क्या लिखा आएगा, मैंने आपको ये भी बताया था कि thirteen five five centimetre above the symphysis pubis, कि जो सिम्फाइसिस जो प्यूबिस है उससे लगभग 13.5 सेंटीमीटर क्या मिलता है, ये अबोव मिलता है, ये भी मैंने आपको बताया था। तो दोस्तों ये अम्बिलिकस पे रहता है जस्ट इमीडिएटली आफ्टर बर्थ, और उसके बाद लगभग 1 सेंटीमीटर या फिर 1 फिंगर विथ क्या होता जाएगा ये दोस्तों, नीचे की तरफ आता जाता है। तो पहले दिन 1 फिंगर विथ, दूसरे दिन दो और तीसरे दिन थर्ड फिंगर विथ। बस वही मैंने आपको बता भी रखा, अच्छे से समझा भी रखा है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, three finger width below the umbilicus क्या मिलेगा दोस्तों, आपको फंडस देखने को मिलेगा। हर दिन एक फिंगर विथ क्या मिलेगा दोस्तों, नीचे मिलेगा। दूसरे दिन दो हो जाएगा, तीसरे दिन तीन हो जाएगा। बस ऐसे ही आपको याद करना था। तो three finger breadth below the umbilicus मैंने अच्छे से समझा रखा है। जिस बच्चे की पहली क्लास है, पुरानी जो क्लासेस है उसमें मैंने पूरा डिटेल में समझा रखा है कि कब होता है, फर्स्ट वीक पे कब होगा, इमीडिएटली आफ्टर बर्थ कब होगा, यूएसजी के अंदर कब ये नॉर्मल दिखाई देने लग जाता है, वेट कब नॉर्मल हो जाता है, कब कितना वेट होता है, तो ये मैंने सारा आपको बता रखा है। तो three finger breadth below the umbilicus होगा। अगली कोई भी क्लास होगी ना उसमें मैं आपको सिजेरियन जो डिलीवरी है उसके बारे में बताऊंगा। कहीं भी अगर मुझे सिजेरियन वर्ड मिल गया तो मैं उसके बारे में आपको समझाऊंगा, या नहीं भी मिला तो भी मैं आपको करवा के जाऊंगा, ये मेरा प्रॉमिस है। यहाँ मैं इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि दो बहुत बड़ी बड़ी डिजीजेज आ गई, आप खुद पढ़ोगे तो कहोगे सर बहुत ज्यादा लंबी क्लास हो सकती है, ठीक है, इसलिए मैं सिजेरियन अगले वाली जो क्लास उसमें करवाऊंगा। अभी अभी लिख लो कि लिखो कि डिलीवरी के डिलीवरी के डिलीवरी और सिजेरियन बर्थ एक ही बात है यहाँ पे, ठीक है। डिलीवरी के तीसरे दिन, तीसरे दिन थर्ड डे, डिलीवरी के third day, third day, third day fundus, fundus umbilicus से, अम्बिलिकस से three finger breadth, three finger breadth नीचे मिलता है, नीचे मिलता है, ये इसका हो जाएगा, नीचे मिलता है, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन ध्यान रखना, ये जो थ्री फिंगर विथ वाला है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिंपल से डायरेक्टली एक, एक सेंटेंस में पूछ सकता है, इतना नहीं देखकर वो पूछ लेगा कि पोस्टपार्टम के थर्ड डे जो फंडस है वो कहाँ मिलेगा, आंसर सिंपल सा हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको उस तरीके से भी रखना। एक client on the postpartum unit ask the nurse why the nurses are always encouraging her to walk. वो कह रहा है कि एक क्लाइंट वो पूछता है कि यार मेरे को नर्सेज हमेशा ऐसे कहते रहते हैं कि चलो चलो चलो, एम्बुलेट करो, घूमो घूमो, खड़े हो घूमो, क्यों कहते रहते हैं वो मुझे एम्बुलेशन के लिए? तो वो मेन चीज एम्बुलेशन के लिए पूछ रही है कि वॉक के लिए क्यों कहते हैं, क्यों मुझे वॉक के लिए इंकरेज करते हैं। What should the nurse consider when forming a response in language the client will understand? तो नर्स को क्या बताना चाहिए कि क्लाइंट उस चीज को क्या हो जाए दोस्तों, समझ भी जाए। ध्यान रखना, मैंने आपको पिछली जो क्लास थी दोस्तों उसके अंदर डीवीटी पढ़ाया है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस पढ़ाया, पूरा उसी का कंसेप्ट यहाँ पे काम करेगा, आपको पूरा वो याद भी रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है वो, न सिर्फ ओबीजी के लिए, मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो उसके बारे में बात करते हैं। देखो सबसे पहली चीज क्या होती है दोस्तों कि हम जानते हैं कि दोस्तों जैसे जैसे वेजाइनल डिलीवरी हो उस दौरान क्या होता है कि ब्लड लॉस होता है, तो हमारी बॉडी क्या काम करती है कि ब्लड क्लोटिंग जो फैक्टर्स है ना उनके लेवल को क्या कर देती है दोस्तों, इंक्रीज कर देती है। लगभग दो दिन तक है ना हाइपर कोगुलेशन की क्या पाई जाती है, स्टेज पाई जाती है, मतलब कि ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स किस जो, जो अमाउंट है वो क्या हो जाती है दोस्तों, इंक्रीज हो जाती है। उससे क्या होगा, ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स की अमाउंट ज्यादा इंक्रीज होने पर जो क्लोटिंग करेंगे वो और ब्लीडिंग को क्या करेंगे दोस्तों, वो कम करेंगे। लेकिन इसका एक नुकसान भी है। उसका एक नुकसान क्या है दोस्तों, जो इंक्रीज ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स जो हैं, अगले पेज पे लिखा देता हूं क्योंकि इसको मैं मिटा देता हूं ना, तो इंक्रीज जो ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स हैं इंक्रीज ब्लड क्लोटिंग जो फैक्टर्स हैं वो क्या कॉज कर देते हैं, रिस्क कर देते हैं, ठीक है। Risk of thrombosis, risk of thrombosis भी आ सकता है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस भी लिखा हुआ आ सकता है, थ्रोम्बोफेलबाइटिस भी आ सकता है, ठीक है, थ्रोम्बोफेलबाइटिस। क्यों दोस्तों, ज्यादा ब्लड क्लोटिंग होगी तो ज्यादा क्लोट बन जाएगा ना, और वो क्लोट जो होता है कोगुलम, मैंने आपको बताया था कोगुलम जो होता है दोस्तों, वो कोगुलम क्या हो जाएगा, जमा हो जाएगा एक जगह पे, क्या हो जाएगा, प्लेस हो जाएगा। तो उसके कारण भाई इसका क्या ना हो, फॉर्मेशन ना हो, इसका क्या ना हो दोस्तों, फॉर्मेशन ना हो। तो अर्ली स्टेज से हम क्या करते हैं, क्लाइंट को वॉक करने के लिए कहते हैं भाई आप क्या करो, चलते रहो। अगर चलेंगे ना तो उसके दौरान ऐसे माना जाता है कि वॉकिंग करने से क्या होगा दोस्तों कि जो क्लोटिंग जो है ना वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, और एक जगह क्या नहीं बनता है दोस्तों, क्लोट नहीं बनता है। इसलिए हम अर्ली एम्बुलेशन में क्लोटिंग, वो ब्लड क्लोटिंग को ज्यादा रोकने के लिए क्या करते हैं, वॉकिंग के लिए कहते हैं कि भाई कोई क्या नहीं बने, थ्रोम्बस नहीं बने। क्यों, अगर ये थ्रोम्बस बन गया तो क्लाइंट जो है किसकी रिस्क पे हो जाएगा, तो रिस्क ऑफ पल्मोनरी एम्बोलिज्म। ध्यान पे देखो, वहां पर मैंने आपको दो, दो कॉम्प्लिकेशन लिखा रखे हैं, उसमें से जो पहला लिखा है मोस्ट कॉमन लिखा है वो क्या लिखाया था, पल्मोनरी एम्बोलिज्म ही लिखाया था। तो पल्मोनरी एम्बोलिज्म के चांसेस क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। इसलिए उस पल्मोनरी एम्बोलिज्म के चांसेस को कम करने के लिए हम क्लाइंट को क्या करते हैं दोस्तों, वॉकिंग की क्या देते हैं सलाह। वॉकिंग सबसे बड़ी एक्सरसाइज, क्योंकि वॉकिंग में जब वॉकिंग जो करेगा तो नीचे जो डीप वेन जो होती है ना उसको, उसके अंदर थ्रोम्बस के चांसेस क्या होते हैं, कम होते हैं, क्योंकि पेशेंट इसमें खड़ा रहता है और चलते टाइम उसके जो चांसेस होते हैं वो क्या हो जाते हैं दोस्तों, कम हो जाते हैं। ये ध्यान रखना है। अब देखो इसमें दे रखा है कि भाई क्या क्यों करवा रही है वॉकिंग, तो पहला दे रखा है कि रेस्पिरेशन आर इनहेंस्ड, तो रेस्पिरेशन का इससे कोई लेना देना नहीं है, रेस्पिरेशन नहीं बढ़ते हैं। रेस्पिरेशन को अगर आपको बढ़ाना है दोस्तों तो हम उसको कहते हैं कि भाई आप क्या करो, डीप ब्रीथिंग करो। इधर लिख देता हूं ताकि उसको मिटाना ना पड़े, उधर मेरे को मिटाना पड़ जाता है। क्लाइंट को हम किसके लिए कहते हैं दोस्तों, डीप ब्रीथिंग के लिए कहते हैं एंड पोजीशन चेंज के लिए कहते हैं। फ्रीक्वेंट पोजीशन चेंज के लिए हम क्लाइंट को कहते रहते हैं। इस, ये इस तरीके से हम रेस्पिरेशन को क्या कर सकते हैं, इनहेंस कर सकते हैं, नेकी, नेकी वॉकिंग के द्वारा। वॉकिंग के द्वारा रेस्पिरेशन पे यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। इसके बाद दोस्तों क्या करा है कि ब्लैडर टोनिसिटी is increased, कि भाई ब्लैडर की टोनिसिटी इंक्रीज हो सकती है। ब्लैडर टोनिसिटी को अगर आपको इंक्रीज करना है तो आप उसको क्या कहोगे, आप उसको सलाह दोगे कि आप भाई अपने जो ब्लैडर है ना उसको एम्प्टी रखो, फुल मत होने दो। ब्लैडर को एम्प्टी रखने की क्या दी जाती है, सलाह दी जाती है। तो उसको कहते हैं कि भाई आप बार बार क्या करो, यूरिन पास करके आओ, ब्लैडर को फुल मत होने दो, डिस्टेंडेड मत होने दो, उससे जो यूट्रस की जो टोन है, उसकी जो मसल्स हैं वो नॉर्मल रहेंगी, ठीक है। टोनिसिटी जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, कम नहीं होगी। अगर कम होगा तो यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस ऐसी जो कंडीशंस हैं, कंट्रोल नहीं हो पाएगा यूरिन का, ठीक है, ये सब चीजें देखने को मिल सकती हैं। तो इसके लिए हम ये करवाएंगे, नहीं कि हम वॉकिंग के लिए कहेंगे। इसके बाद दोस्तों क्या कह रहा है ये कि एब्डोमिनल मसल्स आर स्ट्रेंथन, कि भाई इसके कारण क्या होगा, वॉकिंग होने से एब्डोमिनल मसल्स स्ट्रेंथ होंगी, एब्डोमिनल मसल्स वॉकिंग से स्ट्रेंथ नहीं होगी। आपको एब्डोमिनल मसल्स के लिए क्या करनी पड़ेगी दोस्तों, एक्सरसाइजेज करनी पड़ेंगी अगले छह वीक तक, और वो छह वीक तक जो एक्सरसाइजेज हैं वो एब्डोमिनल मसल्स को क्या करेंगी, स्ट्रेंथ करेंगी। अब सारे ही हो गए तो अब क्या करते हैं, देखो इसका जो आंसर होगा वो हमारे सामने है। इसका जो आंसर है that will be peripheral vasomotor activities promoted, क्योंकि जैसे जैसे जो क्लाइंट अगर क्या करता है दोस्तों, वैसोमोटर एक्टिविटी अगर जो अगर वॉकिंग करता है तो वॉकिंग के दौरान जो वॉकिंग के द्वारा जो मूवमेंट है वो ज़्यादा होगा और उसके कारण क्या नहीं होगा, क्लोट का फॉर्मेशन नहीं होगा, वेसल्स के अंदर मूवमेंट ज़्यादा होगा तो उससे क्लोट का फॉर्मेशन क्या होता है, कम होता है। तो पेरिफेरल का मतलब हो गया दूरस्थ, सेंट्रल नहीं, पेरिफेरल दूरस्थ का मतलब जैसे हमारे जो हाथ हैं, पैर है, ये पेरिफेरल के अंदर इंक्लूड होते हैं, तो ज़्यादातर ये जो लोअर लिम्स हैं उनके अंदर ही देखने को मिलता है डीप वेन थ्रोम्बोसिस, ठीक है। तो पेरिफेरल जो वैसोमोटर जो एक्टिविटी है दोस्तों, इससे वो क्या होती है, इंक्रीज हो जाती है। जब व्यक्ति चलता है तो उसका जो ब्लड है उसका मूवमेंट होता है, वेनस स्टेसिस नहीं होता है। इसको हम किस नाम जानते हैं, वेनस जो ब्लड है वो एक ही जगह क्या हो जाए, रुक जाए, वो नहीं होता है। अगर वो एक जगह रुकेगा, कलेक्ट होगा, तो वहां पर क्या बनेगा, क्लोटिंग फैक्टर के ज्यादा होने के कारण वहां पर थ्रोम्बोसिस बनेगा। तो उस थ्रोम्बोसिस को हमें रोकना है, तो उस थ्रोम्बोसिस को रोकने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, पेरिफेरल वैसोमोटर जो एक्टिविटी है वो इससे क्या होती है, प्रमोट होती है, और हम क्लाइंट को वॉकिंग के लिए कहते हैं। चलो लिख लो अब इसको, लिखो, ऐसे लिखो, लेबर के बाद, लेबर के बाद ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स की अमाउंट ज़्यादा होने के कारण, ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स की अमाउंट, ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स की अमाउंट ज़्यादा होने के कारण, होने के कारण, कारण थ्रोम्बोसिस के चांसेस ज़्यादा होते हैं, थ्रोम्बोसिस के चांसेज ज़्यादा होते हैं, ज़्यादा होते हैं, इसलिए क्लाइंट को, इसलिए, इसलिए क्लाइंट को, क्लाइंट को वॉकिंग की सलाह दी जाती है, इसलिए क्लाइंट को वॉकिंग की सलाह दी जाती है, इसलिए क्लाइंट को वॉकिंग की सलाह दी जाती है, जिससे, एक लाइन और लिख लेना, जिससे peripheral vasomotor activity, vasomotor activity increase होती है, इंक्रीज होती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 154, क्या है, what should a nurse include in the discharge teaching of a postpartum client. भाई इसमें कई सारे सजेशंस दे रखे हैं, तो आपको जब आप किसी भी पेशेंट को डिस्चार्ज कर रहे हो, पोस्टपार्टम क्लाइंट को जिसका लेबर हो चुका है, तो आप उसको क्या एडवाइस दोगे, क्या सलाह दोगे। पहला दे रखा है कि the prenatal perineal tightening exercise should be continued.
इसके बाद the episiotomy sutures will be removed at the first postpartum visit. She may not have a bowel movement for up to a week after the birth. She should schedule a postpartum checkup as soon as her menses return. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा that will be first. अभी इसके बारे में मैं समझाऊंगा, पहले बाकी के ऑप्शन समझाता हूँ कि किस चीज़ की एक्सरसाइज नहीं देनी चाहिए। एपिजियोटोमी जो सूचर्स जो होते हैं दोस्तों, ज़्यादातर उनको रिमूव करने की क्या नहीं पड़ती है, जरूरत नहीं पड़ती है। एब्जॉर्बेबल सूचर्स का क्या कर लेते हैं हम, यूज करते हैं, तो वो अपने आप एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो इसमें ये दे रखा है कि भाई एपिजियोटोमी सूचर्स उनको रिमूव किया जाएगा फर्स्ट फर्स्ट जो पोस्टपार्टम विजिट होगा। और दूसरा दोस्तों, फर्स्ट पोस्टपार्टम विजिट जो होता है ना वो बहुत लेट होता है, ठीक है, हॉस्पिटल के अंदर। आप वो वाला मत समझ लेना, एंटीनेटल केयर वाला मत समझ लेना, ठीक है, एंटीनेटल या पोस्टनेटल केयर वाला वो मत समझ लेना। पोस्टनेटल वाला जो मैंने आपको चार बताए थे, एक, तीन, सात और छठवें वीक पे, वो नहीं। हॉस्पिटल के अंदर क्लाइंट को दोबारा से ज़्यादा छः वीक पे बुलाया जाता है कि भाई उसका इन्वोल्यूशन जो प्रोसेस है वो हुई है नहीं, तो छः वीक तो बहुत ज़्यादा लंबा टाइम पीरियड हो गया, इसलिए इस आंसर ये नहीं आएगा। क्या तुमको रिमूव नहीं करते हैं, और अगर रिमूव करने की जरूरत भी पड़ेगी तो वो हम जल्दी ही रिमूव कर देते हैं, विद इन सेवन डेज ही रिमूव करते हैं, चार से पाँचवें दिन पे। नेक्स्ट दे रखा है दोस्तों, she may not have a bowel movement for up to a week after the birth. मतलब कि नर्स उसको कह रही है कि भाई आपको है ना बाउल मूवमेंट नहीं होंगे, कब तक, एक सप्ताह तक नहीं होंगे, आप यहाँ से जा रहे हो और आप बच्चे का जब जन्म हुआ है उससे एक सप्ताह तक बाउल मूवमेंट नहीं होंगे। बहुत ज़्यादा लंबा टाइम पीरियड है, इतना टाइम नहीं लगता है, मैक्सिमम से मैक्सिमम दो दिन लगते हैं या दो से तीन दिन तक क्या हो जाता है, जो बाउल जो मूवमेंट है दोस्तों वो वापस आ जाते हैं। तो ये एक वीक का टाइम पीरियड तक बाउल मूवमेंट नहीं आ रहे, मतलब इंटेस्टाइन के मूवमेंट, ठीक है, इंटेस्टाइन के जो मूवमेंट है उनकी बात कर रहा है ये। तो बाउल मूवमेंट है दोस्तों वो दो से तीन दिन में वापस आ जाते हैं। तो ये जो वीक, एक वीक का जो टाइम पीरियड दे रखा है बहुत ज्यादा है, तो वो भी नर्स ने क्या बताया उसको गलत बताया है। दूसरा दे रखा है she schedule, she should schedule a postpartum checkup as soon as her menses return. तो वो कह रहे हैं कि भाई आपको जैसे ही मेंस्ट्रुअल साइकिल वापस आ जाए ना दोस्तों, तो उस मेंस्ट्रुअल साइकिल के वापस आने के जल्दी से जल्दी आपको क्या करना चाहिए दोस्तों, मेंसेस की जल्दी से जल्दी वापस आने के कारण आपको शेड्यूल करना चाहिए। जैसे ही आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल वापस आएगी और मेंस्ट्रुअल साइकिल के जैसे ही वापस आए तब आपको क्या आना है, पोस्टपार्टम जो विजिट है उसके लिए यहाँ पे आना है। तो ये एकदम गलत स्टेटमेंट है। इसके दो रीजन बताता हूं मैं आपको कि क्यों ये गलत स्टेटमेंट है कि भाई फीमेल को मतलब ये कह रही है कि भाई मेंस्ट्रुअल साइकिल आई, मान लो कि दोस्तों उसकी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो तो नहीं आई, उसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल तो तीन वीक तक नहीं आई मान लो, ठीक है, थ्री मंथ या थ्री वीक में ही आ जाए या फिर थ्री मंथ तक नहीं आई। थ्री का रूल याद रखना आप, जो भी फीमेल एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग करवा रही है ना उसको थ्री मंथ से यूज कर लेना चाहिए कॉन्ट्रासेप्टिव्स का यूज, चाहे वो कितने भी दिन में मेंस्ट्रुअल साइकिल आए। और जो फीमेल ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवा रही है, कम करवा रही है, उसको थ्री वीक से, थर्ड वीक से क्या कर देना चाहिए, स्टार्ट कर देना चाहिए। तो हो सकता है कि दोस्तों उसके जो मेंसेज है उनको रिटर्न होने में तो छह महीने भी लग जाएं, कई फीमेल्स में छह महीने तक भी नहीं आते एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग जो करवाती हैं, तो छह महीने तक आप विजिट नहीं करोगे क्या? तो ये तो बिल्कुल क्या है, गलत है। अगर जल्दी आ जाते हैं तो भी गलत है और लेट आते हैं तो भी गलत है। सिक्स वीक तक आपको क्या करना पड़ेगा, सिक्स वीक तक ही आपको आके क्या करवाना पड़ता है दोस्तों, विजिट करनी पड़ती है। तो इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, गलत आंसर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं एक्चुअली में दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान और प्रेगनेंसी के बाद भी क्या प्रमोट किया जाता है, प्री नेटल पेरिनियल टाइटनिंग जो एक्सरसाइज है वो प्रमोट की जाती है। देखो प्रीनेटल का मतलब तो वो पहले से कर रही थी, उसको आप नर्स ये कह रही है आप जो पहले से प्रेगनेंसी के दौरान जो कर रहे थे उनको वापस से क्या करो, कंटिन्यू करो। अब एक्सरसाइज का क्या नाम है दोस्तों, पेरिनियल टाइटनिंग एक्सरसाइज। पेरिनियल जो मसल्स हैं दोस्तों, पेल्विक फ्लोर की जो मसल्स हैं उनको टाइट करने के लिए जो एक्सरसाइज की जाती है उसे हम पेरिनियल टाइटनिंग एक्सरसाइज या फिर जिन्हें हम उन्हें हम दोस्तों कीगल एक्सरसाइज के नाम से जानते हैं। देखो एक इमेज है अभी, ये देखो, उसके लिए हम कौन सी एक्सरसाइज प्रमोट करते हैं दोस्तों, जो कीगल जो एक्सरसाइजेज हैं वो प्रमोट करते हैं। अब कीगल एक्सरसाइजेज प्रमोट करने के लिए क्या कहा जाता है, फर्स्ट लोकेट your, कैसे किया जाता है पहले इसको समझा तो करते क्यों है, इसको कोई भी कर सकता है, ऐसे नहीं है कि फीमेल ही करे, मेल भी कर सकता है। दूसरा, ये बहुत ज्यादा यूजफुल होती है, इनके बहुत ज्यादा क्या होते हैं दोस्तों, बेनिफिट्स होते हैं। कैसे क्या काम करती है ये, हमारे जो पेल्विक फ्लोर जो मसल्स है ना दोस्तों, उनको क्या करती है, स्ट्रेंथन करती है, मजबूत करती है। उससे क्या होगा, कई भी फीमेल के अंदर एक तो क्या होगा दोस्तों कि जितने भी जो, जो डिलीवरी है, वेजाइनल डिलीवरी में जो पुशिंग जो होती है ना, उसमें क्या करता है, ये हेल्प करता है फीमेल को। वेजाइनल डिलीवरी के दौरान जब वो पुशिंग करती है, मैटरनल बियरिंग डाउन जो एफर्ट्स करती है बच्चे को बाहर निकालने के लिए, वो उसके क्या होते हैं, अच्छे होते हैं। दूसरा दोस्तों, पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइज, अगर आपकी पेल्विक फ्लोर की मसल्स अगर आपकी स्ट्रेंथन है तो आपको यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस के चांसेस भी क्या होंगे दोस्तों, कम होंगे। इसके अलावा कई बार क्या होता है कि जो, जो ब्लैडर है वो कंट्रोल नहीं हो पाता, रेक्टम से जो स्टूल है उसका कंट्रोल नहीं हो पाता है, जो स्पिंक्टर्स जो होते हैं उनका कंट्रोल नहीं हो पाता है, तो उसको भी क्या करते हैं दोस्तों, ये स्ट्रेंथन करते हैं। तो इन सब चीजों को क्या कर रहे हैं दोस्तों, ये स्ट्रेंथन कर रहे हैं। उसके बाद में जब लेबर हो जाएगा तो लेबर के बाद में भी दोस्तों एक्चुअली में अगर आपकी मसल्स क्या है दोस्तों, स्ट्रेंथन है, तो जो टाइम पीरियड है, जो परप्यूरियम का जो टाइम पीरियड है दोस्तों, वो भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और जो ऑर्गन्स है वो जल्दी क्या होते हैं, रिवर्ट बैक होते हैं। ठीक है, क्योंकि मसल्स उस दौरान खिंचती हैं, कमजोर हो जाती हैं, तो उसको क्या, अगर आपकी अच्छी मसल्स हैं, स्ट्रेंथन है, तो आपको टाइम पीरियड भी क्या लगेगा, कम लगेगा। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान भी, प्रेगनेंसी के बाद भी हमेशा जो कीगल एक्सरसाइजेज है दोस्तों, उनको क्या करना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए। अब यह है कि की कैसे जाती हैं ये, तो इसके कई सारे तरीके होते हैं। जैसे नहीं कि भाई इस इमेज में दे रखा है, वैसे मैं आपको समझाता हूँ। इसमें दे रखा है कि सबसे पहले आपको खुद को फील करना पड़ेगा कि आपकी जो पेल्विक फ्लोर मसल्स हैं वो है कहाँ, तो उसके लिए आप फील करो। तो दोस्तों एक सिंपल सी ट्रिक बताई जाती है, आपको हंसी आएगी सर क्या क्या कह रहे हैं। तो जैसे आप सुबह पू करते हो तो उस समय अगर किसी आदमी को तेज पू आए और वो उसको रोकने के लिए कंट्रोल करता है, ठीक है, पू को क्या करता है, कंट्रोल करता है, तो वहां पर ही क्या है हमारी पेल्विक फ्लोर जो मसल्स हैं वो पाई जाती हैं। ठीक है, वैसे तो क्या लोकेट करोगे आप, फील थोड़ी करोगे यहाँ पे है यहाँ पे है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लोकेट करेंगे पेल्विक फ्लोर जो मसल्स हैं उनको। ठीक है, किसी को तेज पू आए और उस दौरान वो रोकने की कोशिश करता है तो वो उस जगह पे ही कंट्रोल कर रहा है और वो एक्चुअली में वो जो केजल एक्सरसाइज है उसी की तरह वो कर रहा है। तो कैसे करता है, फिर इसके बाद में आपने जैसे लोकेट कर लिया, तो मैंने जिस वे में बताया उसको, इसके बाद आप उसको थोड़ी देर के लिए क्या करोगे दोस्तों, टाइट करोगे। ठीक है, लगभग आप तीन सेकंड के लिए इसको क्या करोगे, टाइट करोगे, और उसके बाद में दोस्तों फिर तीन सेकंड के लिए क्या करोगे, रिलैक्स करोगे, ठीक है। तीन सेकंड तक आपने टाइट किया, फिर तीन सेकंड तक आपने क्या किया, रिलैक्स किया। इस प्रकार से भी कर सकते हैं जैसे इस फीमेल ने कर रखा है, ठीक है। इसके बाद इसमें कंट्रोल करना जरूरी है, ऐसे नहीं है बस इस पोजीशन को ले लिया तो कीगल एक्सरसाइज हो जाएगी, नहीं दोस्तों, ये सिर्फ सिंपल एक्सरसाइज है। कीगल एक्सरसाइज करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पेल्विक फ्लोर जो मसल्स हैं दोस्तों उनको क्या करना पड़ेगा, आपको उनको टाइट करना पड़ेगा। पेल्विक फ्लोर मसल को क्या करना पड़ेगा, टाइट करना पड़ेगा तीन सेकंड के लिए, और तीन सेकंड के लिए फिर उनको क्या करना पड़ेगा, रिलैक्स करना पड़ेगा। तो इससे आप एक कीगल एक्सरसाइज हो जाएगी आपकी, सिर्फ कितनी होगी, एक होगी। अगर आपको एक सेट करना है तो कम से कम दस बार ऐसा करना पड़ेगा। कितनी बार करना पड़ेगा, दस बार आपको ऐसा सेट करना पड़ेगा। और धीरे धीरे सेट क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। शुरू में भाई कम करो, फिर कम करो, फिर इंक्रीज, इसको धीरे धीरे क्या करते रहते हैं दोस्तों, बढ़ाते रहते हैं। फिर धीरे धीरे हम टाइम पीरियड भी बढ़ाते हैं, जैसे तीन सेकंड है, तीन सेकंड से हम पांच सेकंड के लिए कंट्रोल करेंगे, फिर रिलैक्स करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये एक्सरसाइजेस की जाती हैं। तो बस बहुत कई सारे क्वेश्चंस कभी कभी बन, आप देखो ना, कई सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में से रिलेटेड मिलते रहेंगे कि कौन सी एक्सरसाइज की जाती है, क्यों की जाती है। तो दो लाइन जरूर ध्यान रख लेना, प्रेगनेंसी के दौरान और प्रेगनेंसी के बाद में कीगल एक्सरसाइज की जाती है। और दूसरा आपको क्या याद रखना है दोस्तों कि ये जो एक्सरसाइज है ये क्या करती है दोस्तों, ये एक्सरसाइज पेल्विक फ्लोर जो मसल्स हैं उनको क्या करती है, प्रमोट करती है, उनको स्ट्रेंथन करती है, सॉरी प्रमोट नहीं, उनको क्या करती है, स्ट्रेंथन करती है। बस इतना याद रखना है आपको। चलो आ जाओ एक बार वापस, तो लिखो, यही लिख लो, चलो पोस्टपार्टम पीरियड में, पोस्ट दोनों लिखो इसमें, antepartum, antepartum and postpartum period में, पोस्टपार्टम पीरियड में, एंटीपार्टम और पोस्टपार्टम पीरियड में pelvic floor, pelvic floor muscles को, मसल्स को स्ट्रेंथन करने के लिए, मतलब मजबूत करने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए, करने के लिए कीगल एक्सरसाइजेज, कीगल एक्सरसाइजेज, ठीक है, इसके ब्रैकेट में ये लाइन भी लिख लो जो उन्होंने लिखा है, perineal tightening exercises, perineal tightening, tightening exercises, perineal tightening exercises को प्रमोट किया जाता है, को प्रमोट किया जाता है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है 155। A nurse is caring for a postpartum client. एक नर्स है, पोस्टपार्टम क्लाइंट जो है उसको क्या कर रही है दोस्तों, केयर कर रही है। Who is formula feeding. Formula feeding मतलब क्या है, बोतल फीडिंग करवा रही है उसको, ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवा रही है, वो क्या करवा रही है, फॉर्मूला फीडिंग करवा रही है, बोतल फीडिंग करवा रही है, ठीक है।
What should the nurse teach her about minimising breast discomfort. देखो अगर मान लो बॉटल फीडिंग करवाया जाएगा तो जो भी ब्रेस्ट मिल्क बनेगा वो क्या होगा, कलेक्ट होगा। उसके कलेक्ट होने के कारण क्या होगा दोस्तों कि ये डिस्कम्फर्ट कोज करेगा फीमेल के अंदर। एक तो वेनस कंजेशन और एक डिस्कम्फर्ट क्या करता है दोस्तों, ये कोज करता है, वेनस कंजेशन कोज करता है और एक क्या कोज करता है, डिस्कम्फर्ट, डिस्कम्फर्ट कोज करता है। तो ये ऐसे कह रहा है कि भाई इस चीज को कम करने के लिए, मतलब ब्लड एक जगह कलेक्ट हो रहा है, ये वेनस कंजेशन है और डिस्कम्फर्ट होगा, उसके कारण पेन होगा, एंजॉर्जमेंट फील होता है भाई, ब्लैडर जो है फुल फुल फील होता है, पूरा भरा हुआ ब्लैडर, वो सॉरी ब्लैडर बोल रहा हूँ मैं, जो ब्रेस्ट है वो पूरे भरे भरे क्या होते हैं दोस्तों, फील होते हैं। बाहर बाहर ब्लैडर आया ना तीन चार बार, तो ब्लैडर आ गया माइंड में। तो जो ब्रेस्ट है वो फुल फुल क्या होते हैं दोस्तों, फील होते हैं। अब ये पूछ रहा है कि भाई नर्स को इसके लिए क्या करना चाहिए, इसको कम करवाने के लिए क्या करना चाहिए। तो इसमें दे रखे हैं, देखो तीनों के एक ही रैशनल आएगा। पहला है gently apply cocoa butter to her nipples. जो कोकोआ जो बटर, बटर है, कोकोआ बटर खाने की चीज आती है, लगाने की चीज भी आती है, स्किन के लिए भी यूज करते हैं। जो कोकोआ जो बीन्स जो होते हैं, कॉफी के जो बीन्स होते हैं, उनके अंदर जैसे आलमंड्स मिलाकर या पीनट्स मिलाकर उसका क्या बनाया जाता है दोस्तों, बटर मिलाया जाता है, उसे हम कोकोआ बटर कहते हैं। ठीक है, कई बार आप सोचोगे सर क्या आप समझा रहे हो, बताना पड़ता है, कुछ, कुछ बच्चों को पता नहीं चलता तो फिर वो कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि भाई जो इंटेलिजेंट उनको तो पता ही हो ही, लेकिन जो सबसे जिसको बिल्कुल कम समझ में आ रहा है वो भी इस क्लास को समझ पाए। तो कोकोआ बटर को अप्लाई करेंगे अगर हम निपल्स के ऊपर, या फिर हम क्या काम करेंगे दोस्तों कि वार्म और वेट जो वॉश क्लोथ हैं ये निपल्स पे लगाएंगे। ये कह रहा है कि भाई गर्म और वेट गीले क्लोथ जो है ना वो आप निपल के ऊपर लगाओ। दोनों ही चीजें क्या कोज करवाती हैं दोस्तों, निपल स्टिमुलेशन कोज करवाती हैं। दोनों ही चीजें क्या कोज करवाती हैं, निपल स्टिमुलेशन कोज करवाती है। आप कोकोआ बटर लगाओगे तो भी, इसके अलावा ये जो वो वार्म मतलब गर्म और वेट क्लोथ जो लगाओगे वो भी, दोनों ही चीजें क्या करवाएंगी दोस्तों, निपल स्टिमुलेशन करवाएंगे। क्या करवाएंगे, निपल स्टिमुलेशन करवाते हैं। अब ये निपल जो स्टिमुलेशन जो होगा ना दोस्तों, इसके कारण से ये और प्रमोट करेगा इंक्रीज मोर मिल्क फॉर्मेशन को। अब मिल्क का फॉर्मेशन तो और ज्यादा होगा, कम हमें तो कम करवाना है ना, हमें तो क्या करवाना है, कम करवाना है। और अगर ज्यादा मिल्क का फॉर्मेशन होगा दोस्तों तो जो डिस्कम्फर्ट है फीमेल को जो हो रहा है वो और ज्यादा होगा, तो आप तो उल्टा काम करवा रहे हो। तो दोनों के अंदर ही सेम क्या आएगी, ये मैकेनिज्म आएगी निपल स्टिमुलेशन। यहाँ पर क्या manually express colostrum from the breast, कि आप ब्रेस्ट से जो कोलेस्ट्रम जो मिल्क है उसको मैनुअली निकाल लो। दोस्तों इसमें क्या है, इसमें ये चीज देखो आप, अगर जितना हमारी बॉडी के अंदर ये मैकेनिज्म पाई जाती है फीमेल के अंदर कि भाई जैसे वो मिल्क को जितना बाहर निकालेगी ना उतना ही ज्यादा और फॉर्मेशन होगा। तो इससे तो आप क्या काम कर रहे हो भाई, कोलेस्ट्रॉल को बाहर निकालोगे और ज्यादा बनेगा, तो मिल्क ज्यादा बनेगा तो फिर ज्यादा और क्या होगा, डिस्कम्फर्ट होगा। तो तीनों चीजें ये काम करवा रही हैं। अब देखो आइस पैक लगाने से क्या होगा दोस्तों, आइस पैक लगाने से वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन होता है, जिसके कारण से जो चांसेस जो होते हैं दोस्तों वो मिल्क के फॉर्मेशन के क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, ठीक है, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन होने के कारण। और एक दूसरा जो दूसरा जो डिस्कम्फर्ट है वो दोस्तों उसके कारण क्या होगा, कम होगा, ठीक है। इसलिए आइस पैक लगाने की सलाह दी जाती है। बस सिंपल से एक लाइन याद रख लेना कि कुछ नहीं याद रखना आपको कि अग-, अगर आपको कोई भी मदर है वो ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करवा रही है, उसको ब्रेस्ट के डिस्कम्फर्ट को क्या करना है, कम करना है, तो उसको आइस पैक लगाना है, वो भी कवर्ड होना चाहिए, ऐसे नहीं डायरेक्टली आइस लगा ली। तो कवर्ड आइस पैक क्या करते हैं दोस्तों, उसके ब्रेस्ट पे क्या करते हैं हम अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो आइस क्या करती है, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शंस करवाती है, वो हेल्प करता है डिस्कम्फर्ट को कम करने में। बस लिख लो, तो लिखो इसको, लिखो फॉर्मूला फीडिंग मतलब बोतल फीडिंग, फॉर्मूला फीडिंग करवाने वाली मदर, करवाने वाली मदर, वाली मदर अगर, अगर ब्रेस्ट डिस्कम्फर्ट फील करती है, ब्रेस्ट डिस्कम्फर्ट फील करती है, फील करती है, तो उसे, तो उसे covered ice pack, covered ice pack, covered ice pack लगाने की सलाह दी जाती है, लगाने की सलाह दी जाती है। वार्म लगाओगे तो वैसो डायलेशन होगा, ठीक है, और ज्यादा प्रमोट करेगा, वैसे डायलेट में ज्यादा मिल्क बनेगा और कॉन्स्ट्रिक्शन होगा तो मिल्क का फॉर्मेशन क्या होगा दोस्तों, कम होगा, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करवाता है। यहाँ पर वार्म लिखा हुआ है, वार्म का मतलब गर्म, तो गर्म चीजें क्या करवाती है, वैसो डायलेशन करवाती है, और जो ठंडी चीजें हैं, जो आइस है, वो वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करवाता है, ठीक है। इसलिए इसने वार्म लिख दिया, इसलिए गलत हो गया यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question 156, 2 days after having had a caesarean birth, a client tells a nurse that she has pain in her right leg. ठीक है, सिजेरियन बर्थ के 2 दिन के बाद एक क्लाइंट है, नर्स को क्या कहता है कि उसकी जो राइट लेग है दोस्तों, उसके अंदर क्या हो रहा है, पेन हो रहा है। And after an assessment of the nurse suspect that the client may have thrombus, वही जो हमने थ्रोम्बोसिस पढ़ा है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस पढ़ा है, नर्स को ऐसे लग रहा है उसके चांसेस हैं। देखो यहाँ पर कंफर्म नहीं हुआ है, राइट लेग में पेन बताने का रीजन ये थोड़ी होता है कि भाई उसको डीप वेन थ्रोम्बोसिस है, तो अभी ये कंफर्म नहीं हुआ है, इस लाइन को याद रखना कि कंफर्म नहीं हुआ है। What is the nurse initial response, कि नर्स का इनिशियल जो रेस्पॉन्स है दोस्तों वो क्या होगा। तो दोस्तों जब तक कंफर्म नहीं होना तब तक हम जो ट्रीटमेंट से रिलेटेड जो चीजें हैं वो नहीं ले सकते। कंफर्म होने के बाद में ही हम क्या करवा सकते हैं, उससे रिलेटेड करवा सकते हैं। तो अब जब तक कंफर्म नहीं हो तब तक हम क्या करेंगे दोस्तों, तब तक हम कोशिश करेंगे यहाँ पर कि जो क्लाइंट है वो क्या कर पाए, बेड रेस्ट कर पाए। क्या कर पाए दोस्तों, बेड रेस्ट कर पाए। देखो आप कहोगे सर आप तो उल्टा बोल रहे हो, आपने वहां पर बताया एम्बुलेशन है, एम्बुलेशन करवाना है डीप वेन थ्रोम्बोसिस को रोकने के लिए, और आप यहाँ कह रहे हो कि बेड रेस्ट करवाना है, ये क्या चीज है? आपने तो दोनों चीजें कॉन्ट्रा इंडिकेटरी बता दी, तो मैं कॉन्ट्रा इंडिकेटरी नहीं बता रहा, मैं क्या बता रहा हूं सुनो। एक तो हो गया कि किसी भी चीज को बनने से पहले क्या करना है, और दूसरा वो बन गया उसके बाद क्या करोगे। तो दोस्तों कि थ्रोम्बस का फॉर्मेशन हो ही नहीं, इसके लिए हम क्या करवाएंगे, अर्ली एम्बुलेशन। देखो थ्रोम्बस का फॉर्मेशन है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस नहीं हो, डीप वेन थ्रोम्बोसिस हो ही नहीं, तो इसके लिए हम क्या करवाएंगे दोस्तों, इसके लिए हम करवाएंगे अर्ली एम्बुलेशन, ठीक है। इसके लिए हम क्या करवाएंगे, अर्ली एम्बुलेशन करवाएंगे। अब मान लो अगर आपको ये लग रहा है कि भाई क्लाइंट को हो गया, क्लाइंट को क्या हो गया, फॉर्मेशन हो गया। अब थ्रोम्बस का दोस्तों अगर फॉर्मेशन हो गया तो वो थ्रोम्बस क्या हो सकता है, डिसलोजमेंट हो सकता है उसका, वो अपनी जगह से क्या हो सकता है, हट सकता है, डिसलोज हो सकता है। अगर वो अपनी जगह से हटेगा तो मैंने बताया था कि डीप वेन थ्रोम्बोसिस का मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या होता है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म होता है। तो अगर वो थ्रोम्बस वहां से हटा तो वो क्या कोज करवाएगा, पल्मोनरी एम्बोलिज्म कोज करवाएगा। अब उसके हटने के चांसेस कब ज्यादा होंगे, उसके हटने के चांसेस कब ज्यादा होंगे बताओ? आपके लेग के अंदर मान लो डीप वेन जो है उनके अंदर थ्रोम्बस बना हुआ है, उसके हटने के चांसेस कब होंगे, जब आप मूवमेंट करोगे। इसलिए यहां पर अगर आपने मूवमेंट ज्यादा किया तो इसके डिसलोज होने के चांसेस, अपनी जगह से हटने के चांसेस क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। तो बनने से पहले हम अर्ली एम्बुलेशन करते हैं ताकि थ्रोम्बस बने ही नहीं, और अगर बन गया तो फिर हम क्या सजेस्ट करते हैं उसको, बेड रेस्ट क्या करते हैं दोस्तों, सजेस्ट करते हैं। फिर हम बेड रेस्ट सजेस्ट करते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा that will be maintain bed rest, ठीक है। अब देखो इसमें क्या दे रखा है, भाई massage the affected area, encourage the leg exercise. और देखो लेग एक्सरसाइज ज्यादा करोगे, मसाज करोगे, तो दोनों की दोनों चीजें क्या करेंगी दोस्तों, दोनों की चीजें मूवमेंट होगा, दोनों के अंदर क्या होगा, मूवमेंट होगा, और मूवमेंट होगा तो डिसलोज होने के चांसेस क्या होंगे, ज्यादा होंगे। देखो लेग एक्सरसाइज करेगा तो लेग का मूवमेंट करवाएगा, वेन का मूवमेंट होगा, जो क्लोट है वो अपनी जगह से हटके पहुंच जाएगा। दूसरा मसाज करवाओगे तो भी वहां से हटेगा। Apply warm soak, warm soak apply कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों अभी नहीं करेंगे जब तक कि हमें क्या नहीं हो जाए, ये डायग्नोसिस नहीं हो जाए। जब तक डायग्नोसिस नहीं हो जाएगा तब तक हम वार्म सोक अप्लाई नहीं करेंगे। मैंने आपको पहले ही बताया था कि डायग्नोसिस होना जरूरी है, तब तक हम बेड रेस्ट देंगे, फिर अगर डायग्नोसिस हो जाता है तब हम बाद में इसको क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा मेंटेन बेड रेस्ट। तो इसको लिखो, इसको लिखो, अगर, अगर लेबर के बाद, लेबर के बाद कोई फीमेल, कोई फीमेल राइट लेग, लेग ही लिखो, राइट लेग मतलब लेग में, क्योंकि इस क्वेश्चन में राइट लिखा हुआ है बट हमें लेग लिखना है, लेग में पेन की शिकायत करती है, पेन की शिकायत करती है, पेन की शिकायत करती है तो उसे, पेन की शिकायत करती है तो उसे, उसे थ्रोम्बोसिस होने के चांसेस हो सकते हैं, तो उसे थ्रोम्बोसिस होने के चांसेज हो सकते हैं, हो सकते हैं।
अतः जब तक कि, अतः जब तक कि यह कंफर्म नहीं हो जाता, जब तक कि यह कंफर्म नहीं हो जाता, मतलब उसको थ्रोम्बस हो रहा है, ये कंफर्म नहीं हो जाता, तब तक उसे, तब तक उसे बेड रेस्ट, तब तक उसे बेड रेस्ट करने की, बेड रेस्ट करने की सलाह दी जाती है, तब तक उसे बेड रेस्ट करने की सलाह दी जाती है ताकि, ताकि थ्रोम्बस का डिसलोजमेंट न हो, ताकि थ्रोम्बस का डिसलोजमेंट, डिसलोजमेंट ना हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a nurse teaches a multipara, ठीक है, एक मल्टीपैरा है, प्राइमी मतलब पहली बार अगर कोई भी फीमेल क्रॉस कर लेती है किसको, ट्वेंटी वीक ऑफ प्रेगनेंसी को, तो वो प्राइमी है, और अगर एक बार से ज़्यादा कर लेती है तो मल्टी। ठीक है, who has just given birth to a large baby, उसने लार्ज बेबी को क्या दिया दोस्तों, बर्थ दिया है, मतलब उसका जो वेट है बच्चे का वो चार केजी से क्या है, ज़्यादा है, तो वो लार्ज बेबी कहलाएगा। How she can maintain a contracted uterus, कि वो कॉन्ट्रैक्टेड जो यूट्रस उसको कैसे मेंटेन रख सकती है। Which statement indicates to the nurse that the teaching was effective. भाई यूट्रस का जो पावर है कॉन्ट्रैक्टेड होने की, वो उसको मेंटेन रखना है उसको। वो कह रही है कि भाई मैं मल्टीपैरा हूँ, लेकिन मैं फिर भी चाहती हूँ कि मेरा यूट्रस जो है वो उसके अंदर टोन बनी रहे, अटोनिसिटी बनी रहे। ठीक है, तो उसके लिए मैं, मुझे क्या करना चाहिए, उसे क्या करना चाहिए दोस्तों बताओ। पहला है कि if I start to bleed I will call for help. दोस्तों हमें पहले ही कोशिश करनी है कि वो इस कंडीशन में पहुंचे ही नहीं। वो करेगी ब्लीडिंग होगी ना तब मैं वो करूंगी। तो दोस्तों उसको ब्लीडिंग से रोकने के लिए हमें पहले ही उसको क्या करेंगे, हम सजेस्ट करेंगे कि भाई आप क्या करो, मसाज करो। क्या करो, मसाज करो यूट्रस को। हमने पहले भी पढ़ा है कि मस-, अगर कोई भी जो यूट्रस है दोस्तों, यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट मतलब फिर्म होना, हार्ड होना। अगर कोई भी यूट्रस है, अगर वो सॉफ्ट है तो आप क्या कर सकते हो, फंडल मसाज करते हो, जिससे वो क्या हो जाता है, फिर्म हो जाता है। अब यहाँ पर उसने कह रहा है कि ब्लीडिंग होगी ना तब करूंगी, तो ये तो ये हो गया कि आग लग गई और उसके बाद में क्या लाया जा रहा है, पानी, आग लग गई, ठीक है, उसके बाद कुआं खोदा जा रहा है, ठीक है। तो वो सिस्टम यहाँ पे हो गया कि कोई भी जो फीमेल है दोस्तों, वो कह रही है कि जब ब्लीडिंग होगी ना तब मैं कॉल करूंगी हेल्प के लिए। तो आपको उस स्टेज तक लेके ही क्यों जाना है, तो आपको उससे पहले ही जो यूट्रस है उसको क्या करना पड़ेगा, फिर्म करना पड़ेगा। उसके लिए उसको हम क्या सजेस्ट करेंगे कि आप, आप क्या करो, यूट्रस को मसाज करो ताकि आपका यूट्रस क्या बने दोस्तों, फिर्म बने, हार्ड बने, ठीक है। इससे आपकी जो ब्लीडिंग के चांसेस क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो इसका आंसर यही हो जाएगा। ये क्यों नहीं हो समझ में आ गई बात, क्योंकि ये अगर नहीं करोगे तो ये होगा। नेक्स्ट ये कह रहे if I urinate frequently my uterus will stay contracted, कि मेरा यूरिन, अगर मैं बार बार यूरिनेशन करूंगी तो इससे इतना फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है, हमने पढ़ा भी है, लेकिन इतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं है ये जितना इफेक्टिव क्या है आपका मसाजिंग है। ठीक है, मसाजिंग है that is more effective. Urination तब करवाते हैं हम जब डिस्टेंडेड ब्लैडर कारण हो, तब ज्यादा प्रमोट किया जाता है। यहां पर डिस्टेंडेड ब्लैडर कोई कारण थोड़ी है, वहां तो सीधा हमें कंडीशन दे रखी थी भाई डिस्टेंडेड ब्लैडर हो, लेकिन अगर डिस्टेंडेड ब्लैडर कारण नहीं है तो हम सीधा क्या करवाते हैं, फंडल मसाज। तो ये करना ठीक है, लेकिन इतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं होगा जितना मसाजिंग होगा, तो इसलिए गलत। I will call you every 15 minutes to massage my uterus. ठीक है, वो क्या कह रही है वो फीमेल, हर 15 मिनट में आपको क्या करूंगी दोस्तों, कॉल करूंगी कि मैं, मैं जो यूट्रस है उसको मसाज करवाने के लिए। तो ये इम्पॉसिबल है, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि यार कोई 15 मिनट में कॉल करे ऐसा करे। और दूसरा, इतना फ्रीक्वेंट मसाज भी नहीं करना कि हर 15-15 मिनट के बाद ही आप क्या करने लग जाओ दोस्तों, मसाज करने लग जाओ, तो ये ओवर हो गया ये, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, I will massage my uterus regularly to keep it. तो लिख लो इसमें, इसमें लिखो लेबर के बाद, लेबर के बाद, बाद यूट्रस को, यूट्रस को कॉन्ट्रैक्टेड या फर्म रखने के लिए, ब्रैकेट में फर्म लिख लेना, रखने के लिए, रखने के लिए रेगुलरली, रेगुलरली मसाज करने की सलाह दी जाती है। मसाज करने की, मसाज करने की सलाह दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारे सामने वो है, a 16 year old adolescent visits the prenatal clinic because she has missed 3 menstrual period. ठीक है, अब हम वहां से हटकर आ गए हैं, यहाँ लेबर उबर के जो क्वेश्चन थे वो सब खत्म हो चुके हैं। अब डिजीज पोर्शन जो है ना वो स्टार्ट हो चुका है आज से हमारा, मतलब इस क्वेश्चन से। एक 16 साल की लड़की एडोलसेंट है और वो प्रीनेटल क्लिनिक के ऊपर आई है। वो कह रही है कि she has missed 3 menstrual period, वो कह रही है कि 3 पीरियड अभी तक मेरे नहीं आए हैं, 3 मेंस्ट्रुअल पीरियड मेरे भी नहीं आए हैं। बिफोर हर फिजिकल एग्जामिनेशन, मतलब जब, जब तक कि उसका फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाए उससे पहले वो क्या कहती है, I don't know what the problem is, मुझे नहीं पता कि क्या प्रॉब्लम है, बट I can't be pregnant, लेकिन मैं प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। वो फीमेल सीधा से स्ट्रांगली कह रही है कि मुझे नहीं पता, 3 मेंस्ट्रुअल पीरियड मेरे नहीं आए हैं, लेकिन ये कंफर्म है कि मैं प्रेग्नेंट नहीं हो सकती। तो यहां पर वो उसका जो स्टेटमेंट है वो ये बताना चाह रहा है कि उसने जो प्रेग्नेंट होने के लिए सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं किया गया है। यहां पर ये जो सेंटेंस है ये हमें क्या कर रहा है, इस तरफ क्या कर रहा है दोस्तों, इंडिकेट कर रहा है, क्योंकि स्ट्रांगली वो कह रहे हैं कि मैं नहीं हो सकती हूँ। What is the nurse most therapeutic response, कि तो नर्स को उसे क्या कहना चाहिए, नर्स को उसे क्या कहना चाहिए, ठीक है, उसे क्या कहना चाहिए।
पहला जो सेंटेंस है दोस्तों, many young women are irregular at your age, कि भाई कई यंग वुमन है वो इस एज पे क्या होती है, इरेगुलर होती है। लगभग हो सकता है ये राइट स्टेटमेंट है दोस्तों कि भाई यंग वुमन जो होती है वो क्या होती है कि उस दौरान जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट ही हुआ है तो स्टार्टिंग में एक दो साल तक जो मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है दोस्तों वो क्या हो सकता है, इरेगुलर हो सकता है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, बट ये एक क्लोज स्टेटमेंट है। क्लोज स्टेटमेंट का मतलब क्या है भाई, हम उस फीमेल से हमें आगे भी बात करनी है, हमें बातें करनी है कि भाई वो ये क्यों कह रही है कि आई कैंट बी प्रेग्नेंट, तो उसको ओपन कम्युनिकेशन की क्या है यहाँ पे नीड है, यहाँ पर उसे नीड है ओपन कम्युनिकेशन की, हम उससे और चीजें पूछें, वो हर चीज हमें बताए कि भाई क्यों है, क्यों नहीं हो सकती, क्या कारण है, आप क्या मानते हो। तो इस चीज की यहाँ पर क्या है दोस्तों जरूरत है। स्टेटमेंट ठीक होने के बाद भी एक क्लोज स्टेटमेंट है जो हमें बस इस क्वेश्चन का सीधा आंसर हो गया, ये तो फिर फिजिकल एग्जाम करवा रहे हो, तो वो ओपन कम्युनिकेशन प्रमोट नहीं कर रहा, हमें कारण पता नहीं लग रहा कि भाई फीमेल ऐसे कह रही है तो वो क्यों कह रही है, क्या रीजन है, तो इसलिए ये आंसर क्या हो जाएगा, सही होने के बावजूद भी ये क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर you probably are pregnant if you had intercourse, कि आपने अगर इंटरकोर्स किया है तो आप प्रेग्नेंट हो गए, चांसेस है आपके प्रेग्नेंट होने के। यहाँ पर ये स्टेटमेंट है ना, जो नर्स और पेशेंट का जो रिलेशनशिप है उसको ट्रस्टफुल नहीं बनाता है। आप कहोगे क्यों सर ट्रस्टफुल क्यों नहीं बनाता है, क्योंकि ये फीमेल जो है ना वो यहाँ पर स्ट्रोंगली कह रही है कि मैं प्रेग्नेंट नहीं हो सकती, मतलब वो ये कह रही है कि मैंने सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं किया है, और नर्स यहाँ पे क्या कह रही है कि आप प्रेग्नेंट हो अगर आपने इंटरकोर्स किया है, तो मतलब ये दोनों तो एक दूसरे को क्या कर रही है, काट रही हैं। वो उसको कह रही है कि नहीं तुमने किया है, वो कह रही है नहीं किया मैंने। तो दोस्तों ये चीजें गलत हैं, तो ऐसा स्टेटमेंट नर्स को नहीं देना चाहिए जो डायरेक्टली, और जबकि उसको पता भी नहीं है, नर्स को अभी जो सही चीज उसको पता भी नहीं है उसने किया है नहीं किया, और आप डायरेक्टली जो पेशेंट को ऐसे अगर बोलोगे तो पेशेंट को गुस्सा भी आ सकता है। ठीक है, तो इसलिए ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, should I ask the health care provider to talk to you, क्योंकि मैं डॉक्टर से बात करूं क्या इस बारे में। तो दोस्तों ये नर्स की भी रेस्पॉन्सिबिलिटी है इस चीज को जानना, सिर्फ हेल्थ केयर प्रोवाइडर की रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है ये, इसलिए ये किसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, नर्स की रेस्पॉन्सिबिलिटी है ये, नर्स की भी क्या है रेस्पॉन्सिबिलिटी। तो हम अपने काम से पल्ला नहीं झाड़ सकते कि भाई ठीक है छोड़ो मुझे नहीं करना, तो ये स्टेटमेंट इसलिए क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो एक ओपन कम्युनिकेशन का सेंटेंस होगा, जिसमें जो नर्स है उससे और ज्यादा पूछना चाहेगी, जिसके लिए नर्स उसको क्या कहेगी कि why did you decide to come to the prenatal clinic, कि आपने यहां आने का क्यों सोचा यहां पर आप, तो इसके बाद वो बताएगी, फिर हर चीज वो बताएगी मेरे ये हुआ ये नहीं हुआ। तो ये चीज क्या है, ये एक ओपन स्टेटमेंट है जो नर्स को और क्वेश्चन पूछने के लिए क्या करता है दोस्तों, इन्फोर्स करता है, बताता है कि आप और भी चीजें पूछ सकते हो। तो ओपन कम्युनिकेशन यहाँ पर क्या है दोस्तों, जरूरी है, इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा that will be third. लिखो, इसमें लिखो, अगर कोई, अगर कोई एडोलसेंट गर्ल, एडोलसेंट गर्ल नर्स को यह कहती है, नर्स को, नर्स को यह कहती है, कहती है कि उसे कुछ महीने से, यहाँ पर थ्री मंथ लिखा हुआ जरूरी नहीं है क्वेश्चन थ्री मंथ लिखा हुआ है, उसे कुछ महीने से पीरियड्स नहीं आ रहे, पीरियड्स नहीं आ रहे, तो नर्स को, नर्स को ओपन कम्युनिकेशन को प्रमोट करने के लिए, ओपन कम्युनिकेशन को, ओपन कम्युनिकेशन को प्रमोट करने के लिए, कई कहते हैं कि सर आप इधर हट जाया करो, साइड में जाया करो, वो ठीक है बात आपकी, बट मैं बोलता भी तो रहता हूँ ना, तो हिंदी तो लिखनी, लिख लिया करो। ओपन कम्युनिकेशन को प्रमोट करने के लिए, या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ओपन कम्युनिकेशन प्रमोट करने के लिए उससे, उसे, उससे, उससे पूछना चाहिए, उससे पूछना चाहिए कि, कि उसका क्लिनिक में आने का क्या कारण था, उसका क्लिनिक में आने का, आने का क्या कारण है, क्या कारण। ले लो स्क्रीनशॉट ले लो, पॉज करके ले लिया करो, ऐसे नहीं मैं एक मिनट तक रुका रहूंगा। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे सामने वो है ए टीनेजर एट, ठीक है, टीनेजर का मतलब क्या होता है, जिसमें भी टीन वर्ड आता है, थर्टीन टू नाइनटीन, ठीक है, जिसमें भी टीन आता है last, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. At thirty two weeks gestation, ठीक है, कितने वीक की प्रेगनेंसी है, थर्टी टू वीक की प्रेगनेंसी है, is hospitalised with pre eclampsia. उस पेशेंट को क्या हो रहा है दोस्तों, प्री एक्लेम्सिया की क्या है, शिकायत है। शी इज एनोरेक्सिक, वो उसको लॉस ऑफ एपेटाइट है, ठीक है, एनोरेक्सिया की कंडीशन है, उसे लॉस ऑफ एपेटाइट है, मतलब भूख नहीं लग रही, एंड अपीयर्स डिप्रेस्ड। इसके अलावा क्या फील कर रही है दोस्तों, डिप्रेस्ड फील कर रही है। तो which comment indicates to the nurse that further exploration of the client emotional status is indicated, कि इनमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है ये इंडिकेट करता है कि भाई क्लाइंट के जो भी इमोशनल स्टेटमेंट जो वो इस सेंटेंस से दे रहा है उसको और ज्यादा जानने की क्या है दोस्तों जरूरत है, और ज्यादा जानने की जरूरत है, ज्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत है। पहला कह रहा है I am tired of feeling so clumsy. Clumsy का मतलब कि भाई मोटिवेटेड नहीं रहना, एक्टिविटी नहीं करना, तो ऐसा फील कर रही है, वो टायर्ड फील कर रही है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें क्या है कि इस दौरान क्या होता है कि जो फीमेल जो होती है ना वो नॉर्मली भी ऐसा फील कर सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान फीमेल थोड़ा सा टायर्डनेस क्या करती है, फील करती है, उसको सही तरह से नींद नहीं आती है, ठीक है, स्लीपनेस में होती है, उसके अलावा उसके जो जीआई डिस्टर्बेंसेज हैं वो ज़्यादा होने लग जाते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग में नोजिया वोमिटिंग होती है, बाद, बाद के अंदर भी जब बाद के अंदर क्या होता है कि कॉन्स्टिपेशन के जो चांसेस हैं वो भी क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो ये ऐसा नॉर्मल फील कर सकती है वो, तो इसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, तो इसमें और ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि नॉर्मल है। दूसरा क्या है ये, I will be glad when I can sleep all night, कि फीमेल ये करे कि मैं बहुत ज़्यादा खुश होंगी जब मैं पूरी रात सो सकूंगी। तो यहाँ पर प्रेगनेंसी के दौरान इंसोम्निया होने के चांसेस भी रहते हैं, क्योंकि जो एनलार्ज जो यूट्रस है वो डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग कोज करता है फीमेल को, तो ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो जिसके और जो फीटल जो मूवमेंट है उसके कारण भी जो फीमेल है उसको थोड़ा सा सोने में क्या आती है दोस्तों, दिक्कत आ सकती है। तो ये नॉर्मल है कि स्लीपनेस की प्रॉब्लम हो सकती है, तो यहाँ पर इसको और एक्सप्लोर करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। Next, I dreamed my baby had only one arm, कि मैं, मेरे को ये सपना आया कि मेरे बच्चे को एक हाथ है, तो ये माताओं को होता है। सपना आने से तो ऐसे तो है नहीं कि आप उसको कहोगे कि यार वो पागल हो गई है या कोई दिक्कत हो गई है। तो एक्चुअली में एंजाइटी जो रहती है वो फीमेल को प्रेगनेंसी के दौरान रहती है, उसको ऐसे ऐसे सपने आते रहते हैं मेरे बेबी को कुछ हो गया, मेरे बेबी को ये हो गया, हाथ नहीं है, सर नहीं है, पैर नहीं है। तो ये क्या है, यूजुअल है ये, ठीक है, क्योंकि वो इतना प्यार करती है कि उसको डर लगता रहता है हमेशा। तो ये भी सही स्टेटमेंट है, इसमें और ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, तो तीनों ही ऑप्शन नहीं आएंगे। तो राइट आंसर जो हो जाएगा हमारा, I was really happy before I got pregnant. वहां पर ये करें कि मैं जब प्रेग्नेंट नहीं हुई ना उससे पहले बहुत खुश थी, मतलब अब उसको प्रेगनेंसी क्या लग रही है दोस्तों, उसको प्रेगनेंसी के कारण वो डिप्रेशन में जा रही है, वो किसमें जा रही है, वो डिप्रेशन में जा रही है। तो ये स्टेटमेंट है, इसे हमें ये ज़्यादा और ज़्यादा जानने की जरूरत है कि उसे क्या प्रॉब्लम हो रही है मेनली, ठीक है। तो ये जो statement that would be right answer of this question. इसको लिख लो, फिर मैं आपको प्री एक्लेम्पसिया पूरा पढ़ाऊंगा। लिखो कि अगर, अगर प्रेगनेंसी के दौरान, अब डिजीज कंडीशन आ रही है सारी, है ना, अगर प्रेगनेंसी के दौरान कोई फीमेल, कोई फीमेल, यहाँ पर प्री एक्लेम्पसिया कोई लेना देना वैसे है नहीं, इस क्वेश्चन का आंसर डायरेक्ट भी निकल सकता था। अगर प्रेगनेंसी के दौरान कोई फीमेल, फीमेल यह कहती है कि, यह कहती है कि, कि वह प्रेगनेंसी से पहले ज़्यादा खुश रहती थी, कि वह प्रेगनेंसी से पहले, प्रेगनेंसी से पहले ज़्यादा खुश रहती थी, ज़्यादा खुश रहती थी, रहती थी, तो नर्स को, तो नर्स को उसके इमोशनल स्टेटमेंट, इमोशनल स्टेटस को, तो नर्स को उसके, नर्स को उसके इमोशनल स्टेटस को, इमोशनल स्टेटस को, को और ज़्यादा जानने की ज़रूरत है, और ज़्यादा जानने की, जानने की ज़रूरत है।
और ज़्यादा जानने की जरूरत है। अब आ जाओ, बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। सिंपल से आपको कोई पूछे कि दोस्तों हाइपरटेंशन क्या होता है, तो आप क्या कहोगे कि अगर किसी भी फीमेल का बीपी 140 बाई 90 या फिर उससे क्या हो जाता है दोस्तों, ज़्यादा हो जाता है, तो उसे हम किस नाम से जानेंगे, हाइपरटेंशन के नाम से जानेंगे। ज़्यादा डिटेल बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो 140 बाई 90 सिस्टोलिक, 140 और डायस्टोलिक जो है 90 से अगर ज़्यादा हो रहा है दोस्तों, तो वो फीमेल जो है दोस्तों उसको किसके चांसेस हैं, हाइपरटेंशन होने के क्या है चांसेस। इसके बाद जेस्टेशनल हाइपरटेंशन किसे कहोगे आप? किसी भी फीमेल को अगर प्रेगनेंसी के 20 वीक के बाद, प्रेगनेंसी के 20 वीक या 20 वीक के बाद में दोस्तों, 20 वीक या 20 वीक के बाद में अगर किसी भी फीमेल को बीपी 140 बाई 90 या इससे ज्यादा हो तो उसे हम किस नाम से जानेंगे दोस्तों, जेस्टेशनल हाइपरटेंशन के नाम से जानेंगे, ठीक है। ध्यान रखना, नॉर्मल हाइपरटेंशन किसी फीमेल को मान लो पहले से हाइपरटेंशन है ना, तो वो पूरी प्रेगनेंसी में ही रहता है, लेकिन जेस्टेशनल अगर हाइपरटेंशन है कि प्रेगनेंसी के इफेक्ट के कारण अगर हाइपरटेंशन हो रहा है दोस्तों, तो वो 20 वीक के बाद ही आता है, ठीक है। लगभग कब आता है, 20 वीक के बाद ही आता है। तो ये आपको क्या रखना है दोस्तों, याद रखना है। क्यों आता है 20 वीक के बाद ही, ये हम आगे मैं आपको पैथोफिजियोलॉजी में बताऊंगा, ठीक है। 20 वीक के बाद ही इफेक्ट आएगा। अगर किसी भी फीमेल को, अगर वो पहले, अगर उसको हाइपरटेंशन नहीं था, मतलब वो नॉर्मल थी प्रेगनेंसी से पहले, और प्रेगनेंसी के बाद उसे हाइपरटेंशन हो रहा है, तो वो 20 वीक के बाद ही आएगा वो, ठीक है। अगर उससे पहले आ रहा है तो उसका मतलब उसको पहले से क्या है दोस्तों, हाइपरटेंशन है, तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है। इसके बाद प्री एक्लेम्पसिया किसे बोलोगे दोस्तों, तो जेस्टेशनल हाइपरटेंशन के साथ अगर प्रोटीन यूरिया, जेस्टेशनल हाइपरटेंशन के साथ अगर हाइपरटेंशन के साथ अगर किसी भी फीमेल को प्रोटीन यूरिया, प्रोटीन यूरिया या, या sign of end organ failure या डैमेज लिखो, end organ damage, sign of end organ damage, ठीक है। जेस्टेशनल हाइपरटेंशन के साथ या तो प्रोटीन यूरिया हो, अगर प्रोटीन यूरिया नहीं है तो भी अगर sign of end organ damage है, अभी बताऊंगा आगे कि एंड ऑर्गन डैमेज में कौन कौन से साइन आते हैं, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों, प्री एक्लेम्पसिया के नाम से जानते हैं। कुछ बच्चे को कमेंट आ सकता है कि सर आपने इसमें एडिमा तो बताया ही नहीं हमें, आपने हमें क्या नहीं बताया, एडिमा नहीं बताया। तो दोस्तों एडिमा जो है वो अब हटा दिया गया है, एडिमा को अब इंक्लूड नहीं करते हैं, ध्यान रखना एडिमा जो है अब पार्ट नहीं है, अब इंक्लूड नहीं किया जाता है प्री एक्लेम्पसिया की डेफिनेशन में या एक्लेम्पसिया की डेफिनेशन में हम एडिमा को इंक्लूड नहीं करते हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान एडिमा कंफ्यूज करता है। नॉर्मल जो फीमेल हमने देखा है कि उसके भी लेग में क्या पाई जा सकती है, एडिमा पाई जा सकती है, इसलिए एडिमा को प्री एक्लेम्पसिया से हटा दिया गया है। अब सिर्फ हम जेस्टेशनल हाइपरटेंशन के साथ प्रोटीन यूरिया, अगर प्रोटीन यूरिया नहीं हो तो भी हो सकता है। क्या उसके अंदर साइन आए किस चीज के, एंड ऑर्गन डैमेज के साइन आए, किसके आए, एंड ऑर्गन डैमेज के साइन आए। थोड़ा सा बताता हूँ और आगे पढ़ेंगे कि भाई एंड ऑर्गन का मतलब किस किस ऑर्गन, जो मेन जो ऑर्गन है ना उनसे रिलेटेड, लीवर से रिलेटेड साइन आने लग जाए आपके, ठीक है, किडनी है उससे रिलेटेड साइन आने लग जाए आपके, लंग्स से रिलेटेड, जो आईज है उनसे रिलेटेड, तो ऐसे जो साइन है दोस्तों वो प्रेजेंट होते हैं, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं, प्री एक्लेम्पसिया के नाम से जानते हैं। तो जरूरी नहीं है कि प्रोटीन यूरिया भी हो। कोई आपसे ये क्वेश्चन पूछे सिंपल सा, क्या जरूरी है कि प्रोटीन यूरिया प्रेजेंट हो तभी प्री एक्लेम्पसिया होगा? तो नहीं, अगर एंड ऑर्गन डैमेज के साइन भी प्रेजेंट है दोस्तों तो भी वो क्या हो सकता है, उसको प्री एक्लेम्पसिया हो सकता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक्लेम्पसिया। एक्लेम्पसिया में लिखो सीधा, प्री एक्लेम्पसिया के साथ में अगर सीजर्स आ रहे हैं, कन्वर्जेंस आ रहे हैं, प्री एक्लेम्पसिया के साथ में, साथ में अगर कन्वर्जेंस या कोमा है, कन्वर्जेंस या फिर कोमा भी हो सकता है, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों, एक्लेम्पसिया के नाम से जानते हैं। अब वो डेफिनेशन क्रोनिक हाइपरटेंशन क्या होता है, देखो अगर किसी भी फीमेल को प्रेगनेंसी के दौरान हाइपरटेंशन पाया जाता है ना, मतलब कि उसको पहले से भी क्या था दोस्तों, हाइपरटेंशन था, तो नॉर्मल जो पहले से उसको जो हाइपरटेंशन था प्रेगनेंसी के दौरान वो हाइपरटेंशन क्या कहलाएगा दोस्तों, क्रोनिक हाइपरटेंशन कहलाएगा। तो सिंपल से लिखो हाइपरटेंशन बिफोर, वहां पर आफ्टर था, यहां पर before twenty week of pregnancy, मतलब कभी भी तो, या सीधा बिफोर का मतलब तो ये हो जाएगा भाई बाद में नहीं है, तो ये भी तो गलत हो गया, बाद में भी रहता है, ठीक है। तो इसमें लिख लो hypertension in hypertension hypertension in all pregnancy, during all pregnancy, मतलब सिर्फ बीस वीक के बाद नहीं, पूरी प्रेगनेंसी में कभी भी उसको हाइपरटेंशन हो सकता है, और ज्यादातर आपको ये कब मिलेगा, बीस वीक से पहले ही मिलेगा, मतलब उसको अपीयर जो हो जाएगा दोस्तों वो बीस वीक से पहले हो जाता है। ये उन फीमेल में होता है, भाई आप हो, कोई भी फीमेल हो आप, और आपको पहले से हाइपरटेंशन है और आप प्रेग्नेंट हो गए, तो वो प्रेगनेंसी के कारण हाइपरटेंशन थोड़ी डेवलप हुआ, वो तो आपको पहले से था, तो उस हाइपरटेंशन को हम किस नाम से जानेंगे, क्रोनिक हाइपरटेंशन के नाम से जानेंगे। तो क्रोनिक हाइपरटेंशन जेस्टेशनल हाइपरटेंशन नहीं होता है, इसका मीनिंग ये होता है दोस्तों कि उस फीमेल को पहले से क्या था, हाइपरटेंशन की डिजीज थी, फिर वो प्रेग्नेंट हो गई, तो उसे हम किस नाम से जानेंगे, क्रोनिक हाइपरटेंशन के नाम से जानेंगे। इसके बाद क्या है दोस्तों, सुपर इंपोज्ड प्री एक्लेम्पसिया। जहां भी सुपर इंपोज्ड वर्ड आए ना, वहां पर आप एक वर्ड जोड़ लेना, क्रोनिक हाइपरटेंशन। क्या जोड़ लेना, क्रोनिक हाइपरटेंशन, कि किसी भी फीमेल को जिसको क्रोनिक हाइपरटेंशन था उसके साथ में दोस्तों उसको क्या हो जाए, प्रोटीन यूरिया हो जाए, या फिर क्या होगा, प्रोटीन यूरिया नहीं होगा तो बताओ, बता रखा है मैंने आपको, sign of end organ damage, sign of end organ damage हो जाए तो दोस्तों इसे हम किस नाम से जानते हैं, सुपर इंपोज्ड प्री एक्लेम्पसिया के नाम से जानते हैं। भाई इसको क्रोनिक हाइपरटेंशन भी था, मतलब कि प्रेगनेंसी, प्रेग्नेंट वो जब हुई थी उससे पहले भी उसको हाइपरटेंशन था, ठीक है, लेकिन उसको साथ में ही उसके क्या डेवलप हो गया दोस्तों, प्रोटीन यूरिया डेवलप हो गया, या फिर sign of end organ damage के साइन क्या हो गए दोस्तों उसके अंदर प्रेजेंट हो गए, तो इसे हम सुपर इंपोज्ड प्री एक्लेम्पसिया के नाम से जानते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों इसके बाद आता है एक्लेम्पसिया, तो मैंने बता दिया सुपर इंपोज्ड एक्लेम्पसिया, तो वो सेम वही हो गया। मैंने कहा था जहां भी सुपर इंपोज्ड वर्ड आए वहां पर आप क्या लिख दो, क्रोनिक हाइपरटेंशन लिख दो। तो क्रोनिक हाइपरटेंशन के साथ में अगर किसी भी फीमेल को क्या आने लग जाए दोस्तों, कन्वर्जेंस आने लग जाए, क्या आने लग जाए, कन्वर्जेंस आने लग जाए, या साथ में एक्लेम्पसिया के साइन भी क्या हो दोस्तों दिखाई देने लग जाए, ठीक है। तो इसमें साथ में लिख लो या ऐसे भी लिख सकते हो, chronic hypertension plus eclampsia is known as superimposed. और यहां पर क्या लिख सकते हो, chronic hypertension plus pre eclampsia is known as superimposed pre eclampsia, ठीक है। कई चीजें बता दी। अब हम शुरू करते हैं हमारी डिजीज को, प्री एक्लेम्पसिया। प्री एक्लेम्पसिया कैसे कैसे आप सजेस्ट कर सकते हो दोस्तों। पहली चीज बीपी। बीपी जो है मैंने आपको बताया था कि 140 बाई 90 या उससे क्या होना चाहिए दोस्तों, ज्यादा होना चाहिए। शर्त, शर्त सुनते जाओ कि भाई प्री एक्लेम्पसिया किसी भी फीमेल को है तो क्या क्या शर्त होंगी। एक सिर्फ बीपी बीपी से थोड़ी हो जाएगा। और सुनो, उसके साथ में उसको क्या होना चाहिए दोस्तों, प्रोटीन यूरिया क्या होना चाहिए दोस्तों, प्रेजेंट होना चाहिए। साथ में प्रोटीन यूरिया क्या होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए। कुछ केस में प्रेजेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, वो मैंने आपको समझा दिया था कि एंड ऑर्गन के जो साइंस है वो। वीक, कितने वीक के बाद में, ट्वेंटी वीक के बाद में। कितने वीक के बाद में दोस्तों, ट्वेंटी वीक के बाद में ही आने चाहिए साइन। किसके अंदर, फीमेल प्रीवियसली शुड बी, मतलब कि दोस्तों उससे पहले, मतलब कि प्रेगनेंसी से पहले जो फीमेल है वो कैसी होनी चाहिए, नॉर्मोटेंसिव होनी चाहिए। नॉर्मोटेंसिव को मतलब ऐसे नहीं है कि प्रेगनेंसी से पहले भी उसको हाइपरटेंशन था, फिर तो वो प्री एक्लेम्पसिया थोड़ी कहलाएगा, फिर वो क्या कहलाएगा, क्रोनिक हाइपरटेंशन कहलाएगा, या फिर प्री एक्लेम्पसिया के साइन भी साथ में आ रहे हैं तो सुपर इंपोज्ड प्री एक्लेम्पसिया कहलाएगा। तो मैंने आपको बताया था कि प्रेगनेंसी से पहले वो फीमेल क्या होनी चाहिए दोस्तों, नॉर्मोटेंसिव एंड नॉर्मोप्रोटीन यूरिक होनी चाहिए, मतलब उसको प्रोटीन यूरिया नहीं होना चाहिए। तो ये चीजें भी ध्यान रखना कि पहले प्रेगनेंसी से पहले वो क्या होनी चाहिए, नॉर्मोटेंसिव नॉर्मोप्रोटीन यूरिया होनी चाहिए। अगर प्रेगनेंसी से पहले ही है दोस्तों ये सारी चीजें तो फिर तो वो क्या कहलाएगा, क्रोनिक में आ जाएगा ना, क्रोनिक हाइपरटेंशन के अंदर इंक्लूड हो जाएगा, क्योंकि हमारे जो साइन का प्रेजेंट होनी चाहिए, मैंने आपको पहले बता दिया बीस वीक के बाद ही क्या होनी चाहिए दोस्तों, प्रेजेंट होने चाहिए। चलो आगे बात करते हैं। इसके बाद या फिर क्या होना चाहिए साथ में, या साइन ऑफ प्रोटीन यूरिया होना चाहिए, प्रोटीन यूरिया नहीं है तो क्या होना चाहिए, sign of end organ damage होना चाहिए। अब sign of end organ damage में क्या क्या साइन आएंगे, उन साइन को याद रखना। ब्लड के अंदर अगर इफेक्ट करता है दोस्तों, मतलब कि हाइपरटेंशन के कारण, तो यहां पर जो देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया देखने को मिलता है। और मेनली प्लेटलेट एक लाख से भी कम हो जाती है, वैसे तो डेढ़ लाख तक नॉर्मल होती है, लेकिन यहां पर जो प्लेटलेट है वो कितने से कम मिल जाएंगे आपको, less than one lakh, less than one lakh, एक लाख से भी आपको क्या मिलेंगे दोस्तों, ये कम देखने को मिलेंगे। फिर पूछे कोई आपसे कि भाई लीवर पे क्या फर्क पड़ेगा, तो लीवर पे, लीवर के जितने भी जो एंजाइम्स जो हैं दोस्तों उनका लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, लगभग डबल हो जाता है। लीवर के जो एंजाइम्स जो लेवल है दोस्तों वो क्या हो जाता है, नॉर्मल से क्या हो जाता है दोस्तों, डबल हो जाता है, या उसको प्रेगनेंसी से पहले जितना था उससे क्या हो जाता है दोस्तों, डबल हो जाता है। और उसके कारण उसको राइट जो अपर क्वाड्रेंट है या राइट हाइपोकॉन्ड्रियम जो रीजन है दोस्तों उसमें पेन भी देखने को मिल सकता है। तो एपिगैस्ट्रिक पेन भी इसका सिम्टम है। कोई पूछा कि क्या है सिम्टम, तो एपिगैस्ट्रिक पेन भी साइन है एंड ऑर्गन डैमेज का, ठीक है। इसके बाद किडनी, किडनी में क्या करेगा दोस्तों, जो सीरम क्रिएटिनिन जो लेवल है ना वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। सीरम क्रिएटिनिन, क्रिएटिनिन का जो लेवल है वो क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, मेनली इंक्रीज होता है one point one M G पर डी एल से ज्यादा। वैसे अपन 1.3 तक नॉर्मल पढ़ते हैं, लेकिन यहां पर कितना माना जाएगा, 1.1 से भी अगर ज्यादा है दोस्तों तो वो भी किसके अंदर शामिल होगा, एंड ऑर्गन डैमेज के अंदर शामिल होगा। और लंग्स के अंदर क्या हो सकता है, अगर किसी भी फीमेल है दोस्तों उसको अगर एंड ऑर्गन डैमेज हुआ तो लंग्स के अंदर उसको क्या देखने को मिल सकता है, तो पल्मोनरी एम्बोलिज्म देखने को मिल सकता है। तो ये सारे जो सिम्टम्स, अगर इनमें से भी कोई भी सिम्टम प्रेजेंट है, कोई एक भी सिम्टम प्रेजेंट है ना, तो भी वो फीमेल क्या कहलाएगी दोस्तों, प्री एक्लेम्पसिया कहलाएगी। ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा और भी है, जैसे कि आईज पे, तो आईज के ऊपर जो विजन है दोस्तों वो कैसा हो सकता है, ब्लड विजन हो सकता है। इसको एक टर्म भी बोलते हैं स्कोटोमा, एक टर्म है इसके लिए, स्कोटोमा वर्ड यूज करते हैं हम कि जो, जो विजन है ना उसके अंदर ब्लाइंड स्पॉट दिखाई देता है, मतलब एक जगह ऐसा आएगा जहां पर ब्लैक ब्लैक दिखाई देगा, ठीक है, तो वो भी देखने को मिल सकता है। और पेशेंट के अंदर साथ में क्या प्रेजेंट हो सकता है दोस्तों, हेडेक। तो ये जितने भी साइन है दोस्तों, इन साइन में से अगर कोई एक भी साइन प्रेजेंट है ना तो वो किस चीज को शो करेगा, तो इसको एंड ऑर्गन डैमेज के क्या आ गए हैं, साइन आ गए हैं। और अगर इनमें से कोई भी साइन प्रेजेंट है साथ में उसको हाइपरटेंशन है तो फिर वो क्या कहलाएगा, प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन कहलाता है। इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों हाइपरटेंशन को और भी कैसे कैसे हम परिभाषित कर सकते हैं, हाइपरटेंशन के और कौन कौन से तरीके हैं जिनसे हम हाइपरटेंशन को परिभाषित कर सकते हैं। एक तो सीधा आपने बता दिया बीपी, तो वो तो लिख ही लो। तो सिस्टोलिक जो बीपी है वो 140 या फिर उससे क्या हो जाए दोस्तों, ज्यादा हो जाए, तो ऐसे भी हाइपरटेंशन हो सकता है। डायस्टोलिक जो बीपी है दोस्तों वो 90 एम एम ऑफ एच जी या उससे क्या हो जाए दोस्तों, ज्यादा हो जाए। ध्यान रखना कि सिर्फ एक बार बीपी करने से नहीं होगा, कम से कम आपको कितनी बार बीपी करके देखना पड़ेगा, दो बार करके देखना पड़ेगा, और कम से कम 5 मिनट का रेस्ट देखकर बीपी करोगे आप। ऐसे नहीं है कि वो चल के आई है फिर आप जबकि जब उसका बीपी कर दोगे। 5 मिनट का कम से कम क्या होना चाहिए दोस्तों, रेस्ट होना चाहिए। कम से कम 2 बार बीपी करोगे और कम से कम 4 घंटे का क्या होना चाहिए, गैप होना चाहिए। पहले ये 6 घंटे का गैप था जिसको बदल कर अब कितने घंटे का कर दिया गया है दोस्तों, 4 घंटे का कर दिया गया है। मैं कई चीजें चेंज करवा रहा हूं आपको, ध्यान रखना इन चीजों को भी आपको क्या रखना है, याद रखना है। एक तो पहले एडिमा था उसको हटा दिया गया है, एक ये जो 4 आवर्स है उसको कर दिया गया है, और भी आगे हम पढ़ेंगे। इसके बाद दोस्तों डायस्टोलिक बीपी जो है 90 एम एम एच जी से ज्यादा, सिस्टोलिक जो बीपी है दोस्तों उसमें 30 एम एम ऑफ एच जी से या उस, उससे क्या हो जाए दोस्तों, ज्यादा हो जाए। उसकी जो प्रीवियसली जो रीडिंग आती थी उस रीडिंग से अगर 30 क्या हो जाए दोस्तों, बढ़ जाए। सिस्टोलिक कितना भी आता था उसका पहले, जैसे मान लो 110 आता था तो उससे 30 भी बढ़ गए ना अगर, तो दोस्तों वो भी किसमें इंक्लूड होता है, हाइपरटेंशन इंक्लूड होता है, ठीक है। और डायस्टोलिक जो बीपी है दोस्तों वो 15, डायस्टोलिक जो बीपी है वो 15 एम एम ऑफ एच जी से भी अगर ज्यादा बढ़ जाए तो वो भी कहलाता है। मीन आर्टीरियल जो प्रेशर है दोस्तों वो 105 एम एम ऑफ एच जी से ज्यादा हो जाए, 105 एम एम ऑफ एच जी से ज्यादा ठीक है, नॉर्मल कितना होता है, 93.3 एम एम एच जी हम निकालते हैं, निकालते हैं, आपने पढ़ा होगा systolic BP plus two into diastolic BP upon three, ऐसे निकालते हैं ना, systolic BP plus diastolic BP में को दो से गुणा कर दो, फिर उसमें तीन का क्या दे दो, भाग दे दो, तो ऐसे हम निकाल सकते हैं। तो आप इसको निकाल कर देख सकते हो वन ट्वेंटी बाई एटी करके, तो 93.3 होता है। लेकिन अगर एक सौ पाँच एम एम एच जी से ज़्यादा आ रहा है तो ये भी हाइपरटेंशन को क्या करता है, सजेस्ट करता है। इसके अलावा दोस्तों increase in mean arterial pressure by, अगर प्रीवियस जो रीडिंग है दोस्तों उससे अगर 20 या उससे ज्यादा, 20 एम एम एच जी से ज्यादा अगर मीन आर्टेरियल प्रेशर बढ़ रहा है तो वो भी किस चीज को शो करेगा, बीपी को सजेस्ट करेगा। अब इनमें से ध्यान रखना, इसके अलावा जो सिस्टोलिक बीपी, इसके अलावा जो भी है ना ये कंफर्मेटरी नहीं है, ये, ये कंफर्म है भाई कि पेशेंट को जेस्टेशनल हाइपरटेंशन हो गया है। अगर ये इनमें से कोई सा भी होता है, है तो ये हाइपरटेंशन, लेकिन ये सजेस्ट नहीं करेगा प्रीएक्लेम्पसिया को या जेस्टेशनल हाइपरटेंशन को। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पेशेंट का और ज्यादा टेस्ट करवाने की जरूरत पड़ेगी, सुपरविजन की जरूरत है। मतलब पेशेंट को हमें भाई प्रीएक्लेम्पसिया के चांसेस यहाँ पर हो सकते हैं, लेकिन कंफर्मेशन के लिए सिस्टोलिक और जो डायस्टोलिक बीपी है वही देखते हैं। लेकिन फिर भी ये अब हमारे कंसेप्ट के अंदर आते हैं, नर्सिंग के अंदर लोग मानते नहीं है। मान लो ऐसे कोई क्वेश्चन भी आ जाए फिर आपको सर बताया नहीं आपने, तब मैं आपको बता रहा हूँ ये चीजें, है ना, कि कई तरीके से हम इसको समझ सकते हैं। अब आ जाओ, मैंने एक वर्ड बताया था आपको प्रोटीन यूरिया, अब उसको समझा देता हूं। प्रोटीन यूरिया जो दोस्तों मतलब कि यूरिन के अंदर प्रोटीन को चेक करना, दो मेथड से कर सकते हैं हम। एक कर सकते हैं डिप स्टिक मेथड, इसे हम स्क्रीनिंग मेथड कहते हैं, ठीक है, ये कौन सा टेस्ट है, स्क्रीनिंग है। जब दूसरा होता है ट्वेंटी फोर आवर यूरिन, ये गोल्ड स्टैंडर्ड मेथड है, ये गोल्ड स्टैंडर्ड मेथड है। तो डिप स्टिक के अंदर दोस्तों थोड़ा सा चेंज हुआ है। एक्चुअली में एक संस्था है एसीओजी, वो तो ये कहती है कि भाई प्लस टू, मैं दोनों ही लिखा देता हूं आपको ना। एसीओजी तो ये कहती है दोस्तों कि अगर किसी भी, किसी को भी प्रोटीन को डिप स्टिक मतलब जो स्टिक्स जो आती हैं उनको हम यूरिन में डालते हैं, फिर उसके अंदर वो चेंजेस, कलर चेंज होता है, फिर उस पर लिखा रहता है plus one, plus two, plus three, plus four. तो एसीओजी तो ये कहता है कि भाई कम से कम दो तो होना चाहिए, ठीक है, कम से कम कितना होना चाहिए दोस्तों, दो तो होना चाहिए, प्लस टू होना चाहिए, या फिर उससे क्या होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए, तभी क्या माना जाएगा, वो प्रोटीन यूरिया माना जाएगा, जो कि प्रीएक्लेम्पसिया का माना जाएगा, ठीक है। कितना, कम से कम प्लस टू होना चाहिए या फिर उससे ज्यादा होना चाहिए, कम से कम प्लस टू या उससे ज्यादा। उसमें कलर होते हैं भाई, लाइट कलर, फिर थोड़ा डार्क, फिर डार्क, फिर डार्क, कभी हम इस बारे में और अच्छे से बात करेंगे। तो जैसे पहला जो कलर है वो नो ट्रेस, भाई जीरो है, कोई नहीं है। फिर हल्का सा कलर आएगा तो प्लस वन होगा, फिर दो और ज्यादा गहरा आएगा प्लस टू होगा, और ज्यादा गहरा आएगा प्लस थ्री होगा, और ज्यादा गहरा होगा प्लस फोर होगा। तो ये कह रहा है एसीओजी संस्था ये कहती है भाई कम से कम कितना होना चाहिए, प्लस टू तो होना चाहिए, तभी हम इसे प्रोटीन यूरिया मानेंगे। लेकिन ऑब्स्टेट्रिक्स की सबसे अच्छी बुक, जिसे बड़ी कोई बुक नहीं है दोस्तों, विलियम्स ऑब्स्टेट्रिक्स। विलियम्स ऑब्स्टेट्रिक्स जो है दोस्तों उसमें ये वो ये नहीं कहती, वो ये कहती है कि कम से कम मतलब कि प्लस वन को भी उसने माना है कि प्लस वन या फिर उससे ज्यादा है ना दोस्तों, तो भी उसे क्या माना जाएगा, प्रोटीन यूरिया ही माना जाएगा। तो दोनों ही मैंने आपको बता दिए, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप देख लेना कि कैसे क्वेश्चन आता है, ठीक है।
अगर सीधी संस्था दे दे तो ये करना, और अगर डायरेक्टली क्वेश्चन दे दे तो फिर ये मानना, विलियम्स ऑब्स्टेट्रिक्स मानना, ठीक है। तो प्लस वन या उससे ज्यादा। ये कौन सा टेस्ट स्क्रीनिंग है। गोल्ड स्टैंडर्ड मतलब ट्वेंटी फोर आवर को यूरिन कलेक्ट करते हैं दोस्तों, फिर उसके अंदर हम क्या देखते हैं, उसके अंदर हम देखते हैं अमाउंट ऑफ प्रोटीन को। तो प्रोटीन की जो अमाउंट है दोस्तों, अगर वो जीरो पॉइंट थ्री ग्राम या उससे ज्यादा है ट्वेंटी फोर आवर्स में, तो ये प्रोटीन यूरिया को क्या करेगा, सजेस्ट करेगा कि उसको प्रोटीन यूरिया है। ऐसे भी लिखा हुआ सकता है ये तीन सौ एम जी, कहीं आप कंफ्यूज हो जाओ सर ने तो तीन सौ ग्राम बताया था, तीन सौ एम जी या फिर उससे ज्यादा हो जाता है तो वो भी किस चीज को सजेस्ट करेगा दोस्तों, प्रोटीन यूरिया को क्या करेगा, सजेस्ट करेगा। तो इस प्रकार से आप प्रोटीन यूरिया को क्या कर सकते हो, बता सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों कोजेज की। कोजेज में क्या क्या कोजेज हो सकते हैं, रिस्क फैक्टर क्या हो सकते हैं। तो ग्रेविडा की अगर हम बात करें ना, तो ग्रेविडा में जो भी फीमेल मल्टीपैरा होती है ना, उनके अंदर या मल्टी ग्रेविडा मान सकते हो, उनके अंदर क्या होते हैं, ज्यादा चांसेज होते हैं, ठीक है। जो एक बार से ज्यादा ट्वेंटी वीक को जो क्रॉस कर दिया है उनको इसके चांसेस क्या होंगे दोस्तों, ज्यादा होंगे। एज दोनों ही है, अर्ली एज में भी ज्यादा होता है और एडवांस एज के अंदर भी ये ज्यादा होता है, अर्ली या एडवांस। मेनली एडवांस एज में ये तीस से और पैंतीस साल के बीच, चलो छोड़ो इतना ही लिख लो आप बस, ज्यादा कंफ्यूज हो गए। अर्ली और एडवांस दोनों एज के अंदर होने के चांसेस इसके क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं। जल्दी भी प्रेगनेंसी और लेट भी होते हैं। इसके अलावा दोस्तों प्लासेंटल अगर डिसऑर्डर है, जैसे कि हाइड्रेटेड फॉर्म मोल है, gestational trophoblastic neoplasia, hydatidiform mole, या हाइपर प्लासेंटोसिस है, क्या होता है ये, कोरियोनिक जो विलाई है दोस्तों उनकी संख्या अगर ज्यादा बढ़ जाती है तो हाइपर प्लासेंटोसिस कहलाते हैं। और जेस्टेशनल ट्रोफोब्लास्टिक नियोप्लेजिया जो दोस्तों, जो नियोप्लाज्म फॉर्मेशन हो जाए प्लासेंटा का, अगर प्लासेंटा के अंदर एबनॉर्मल सेल की ग्रोथ होने लग जाए तो उसे हम जेस्टेशनल ट्रोफोब्लास्टिक नियोप्लेजिया के नाम जानते हैं, जिसमें हाइड्रेटेड फॉर्म मोल भी एक डिजीज आती है। कभी इसके बारे में अच्छे से बात हम करेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों टाइप ऑफ प्रेगनेंसी में कौन सी जो प्रेगनेंसी है उसके अंदर ये ज्यादा चांसेस होते हैं इसके, तो मल्टीपल प्रेगनेंसी में, कौन सी प्रेगनेंसी में, मल्टीपल प्रेगनेंसी में इसके चांसेस क्या होते हैं दोस्तों, ज्यादा होते हैं। अगर किसी भी फीमेल को मल्टीपल प्रेगनेंसी है तो उसके चांसेस क्या होंगे, ज्यादा होंगे। इसके बाद में एनी अदर कोई भी डिसऑर्डर हो रहा है तो डायबिटीज मेलाइटस, किसी भी फीमेल को अगर डायबिटीज मेलाइटस तो उसमें भी ये ज्यादा देखने को मिलता है, डायबिटीज, डायबिटीज मेलाइटस। आप कभी भी रिस्क फैक्टर को वैसे याद कर लो होगा नहीं, लेकिन मैंने जिस तरीके से लिख के दिया है ना आपको, इससे बहुत जल्दी याद हो जाएगा आपको, क्योंकि आपको क्वेश्चन, सीधा क्वेश्चन का आंसर मिल रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे कोई क्वेश्चन पूछ रहा हो और मैं उसका आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको ये याद हो जाएगा। एक साथ छह सात लिखे हुए होते हैं तब याद नहीं होते। अब यहाँ पर क्वेश्चन है एज कितनी होनी चाहिए, तो दोनों आ गया आंसर। ग्रेविडा कितनी होनी चाहिए, आंसर आ गया। प्लासेंटल डिसऑर्डर कौन कौन से हैं, आंसर आ गया। टाइप ऑफ प्रेगनेंसी कौन से, तो वो क्वेश्चन बन गए आपके दिमाग में। और जहां पर क्वेश्चन मिल जाता है ना वहां पर होता है। वेट दोस्तों, तो ओबेज जो क्लाइंट है उनके अंदर ज्यादा चांसेस होते हैं, ओबेज क्लाइंट के अंदर ज्यादा चांसेस इसके देखने को मिलते हैं।
वैसे प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन में वेट गेन भी देखने को मिल सकता है, जीरो पॉइंट मतलब कि 500 ग्राम से ज़्यादा एक वीक के अंदर और 2 किलो से ज़्यादा एक मंथ के अंदर क्या हो सकता है, वेट गेन देखने को मिल सकता है। वो आगे बात करेंगे। इसके बाद इसकी पैथोफिजियोलॉजी, इसकी बहुत बड़ी पैथोफिजियोलॉजी है, लेकिन आपको बस मैं एक लाइन में इसको लिखाऊंगा, defect in, defect in vascular modelling, vascular modelling, vascular modelling के अंदर क्या हो जाता है दोस्तों, डिफेक्ट हो जाता है। अब मैं आप समझाता हूं, थोड़ा सा इसको समझा देता हूं आपको, लिख लेना, एक ही लाइन लिखना बस। एक्चुअली में दोस्तों क्या होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान जो मैटरनल जो ब्लड वेसल्स हैं, जैसे कि मान लो मदर के वेसल्स हैं, स्पाइरल आर्टरीज हैं, वो ऐसे जाती हैं, ठीक है। ये प्लासेंटा है, ये मान लो प्लासेंटा है, ठीक है, ये प्लासेंटा है, तो यहाँ पर ये विलाई है, ये विलाई, ये विलाई, ये विलाई, ये विलाई है, और ये बीच में क्या है, इंटरविलस स्पेस है। तो एक्चुअली में इनके अंदर क्या आता है दोस्तों, चेंजेज आता है। इनके अंदर क्या होता है, चेंज आता है। इन वेसल्स के अंदर क्या होता है, चेंज होते हैं प्रेगनेंसी के दौरान। नॉन प्रेग्नेंट फीमेल में और प्रेग्नेंट फीमेल में क्या होता है दोस्तों, चेंज होता है। तो इसको हम किस नाम से जानते हैं, वैस्कुलर मॉडलिंग के नाम से जानते हैं। इसको हम किस नाम से जानते हैं, वैस्कुलर मॉडलिंग के नाम से जानते हैं। इसके दौरान रेसिस्टेंस क्या हो जाता है दोस्तों, कम हो जाता है। रेसिस्टेंस क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और जब भी किसी वेसल्स में रुकावट कम होगी, सीधी बात सुनो, रुकावट कम होगी, रेसिस्टेंस कम होगा, तो ब्लड फ्लो क्या होगा दोस्तों, बढ़ेगा। तो यहाँ पर ब्लड सप्लाई थोड़ी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, ताकि बच्चे को न्यूट्रिएंट्स से ऑक्सीजन अच्छे अमाउंट में मिले। ब्लड तो नहीं लेगा, लेकिन जो न्यूट्रिएंट्स वो क्या मिले, अच्छे अमाउंट में मिले। इसे हम किस नाम से जानते हैं, वैस्कुलर रीमॉडलिंग के नाम से जानते हैं। दो बार होता है ये, एक बार जो होता है ये लगभग 12 वीक के करीब होता है, 12 से 14 वीक के बीच में, और एक बार जो होता है ये 18 से 20 वीक पे होता है। तो सेकंड स्टेज जो वैस्कुलर रिमॉडलिंग है उसके अंदर मेनली क्या होता है, डिफेक्ट होता है। इसलिए ही मैंने आपको कहा था कि 20 वीक के बाद देखते हैं। क्यों? क्योंकि ये अंतर अगर इसके कारण हो रहा है दोस्तों हाइपरटेंशन, तो वो रीजन ये है, पैथोफिजियोलॉजी में रीजन ये है कि वैस्कुलर रिमॉडलिंग नहीं हो रहा सही से, मतलब जो वेसल्स हैं दोस्तों उनके अंदर जो चेंजेस आने चाहिए वो चेंजेस नहीं आ पाए। अब वो चेंजेस नहीं आएंगे, रेसिस्टेंस ज्यादा रहेगा, तो फीमेल को क्या होने लग जाता है दोस्तों, जो हाइपरटेंशन है वो देखने को मिल जाता है। इसके कारण यहाँ पर जो, जो विलाइज हैं, जो ये प्लासेंटा है दोस्तों, ये भी कुछ केमिकल्स, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, ऐसे केमिकल्स क्या करने लग जाता है, रिलीज करने लग जाता है। जो ब्लड वेसल्स को एंडोथीलियम जो लेयर है उसको भी क्या करने लग जाते हैं, वो डैमेज करने लग जाते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी बात में ये समझो आप, ज्यादा इतना मत लो कि वेसल्स के अंदर चेंज होता है, इसे वैस्कुलर रीमॉडलिंग कहते हैं। और वैस्कुलर रीमॉडलिंग दूसरी बार जब होता है वो 18 से 20 वीक पे होता है। अगर वो वैस्कुलर रीमॉडलिंग दोस्तों वो सही से नहीं हुआ, उसमें अगर डिफेक्ट आ गया, तो ये फिर फीमेल के अंदर क्या कोज करता है, हाइपरटेंशन। इसलिए हम इसको 20 वीक मानते हैं कि 20 वीक के बाद ही ये इफेक्ट होगा। अगर इसके कारण हुआ है, अगर पीआईएच के कारण हुआ है तो वो इफेक्ट कब होगा दोस्तों, 20 वीक के बाद ही आएगा, उससे पहले नहीं आएगा, ठीक है। तो इसका सिंपल सा रीजन याद रख लेना, डिफेक्ट इन वैस्कुलर रीमॉडलिंग।
रीमॉडलिंग लिख लो इसको। चलो अभी तो और बच रहा है भाई, बहुत बड़ा डिसऑर्डर है। टाइप्स ऑफ प्रीएक्लेम्पसिया तीन प्रकार से बांटते हैं दोस्तों, अर्ली ऑनसेट, लेट ऑनसेट या फिर प्री टर्म भी बोलते हैं, और टर्म ऑनसेट। ये अकॉर्डिंग टू ऑनसेट है। तो अगर आपको प्री एक्लेम्पसिया किसी भी फीमेल को 20 वीक से और 34 वीक के बीच में हो जाएगा ना, तो इसे हम अर्ली ऑनसेट कहेंगे, और अगर 34 वीक से लेकर 37 वीक के बीच में हो जाएगा तो इसे लेट ऑनसेट बोलेंगे, और टर्म पीरियड 37 वीक के बाद स्टार्ट होता है तो 37 वीक के बाद में अगर हो रहा है दोस्तों प्री एक्लेम्पसिया तो इसे हम क्या बोलेंगे, टर्म ऑनसेट के नाम से जानेंगे। जल्दी देखो आगे का नेक्स्ट क्वेश्चन है अकॉर्डिंग टू सीवियरिटी। सीवियरिटी के अगर अकॉर्डिंग अगर हम देखें दोस्तों तो एक माइल्ड होता है और एक क्या होता है दोस्तों, सीवियर होता है। माइल्ड प्रीएक्लेम्पसिया के अंदर क्या होगा दोस्तों कि जो बीपी है वो 140 बाई 90 एम ऑफ एच जी उस, या उससे ज्यादा हो जाएगा, लेकिन लेस देन कितना रहता है 160 बाई 110 एम ऑफ एच जी रहता है। ठीक है, सीवियर के अंदर जो बीपी है दोस्तों वो मोर देन 160 बाई 110 एम ऑफ एच जी या इतना रहता है, इक्वल टू 160 बाई 110 एम ऑफ एच जी या फिर इससे क्या होगा, ज्यादा होगा, इसमें इतना रहेगा। पहले माइल्ड और सीवियर के अंदर प्रोटीन यूरिया को इंक्लूड किया गया था। देखो प्रोटीन यूरिया प्रीएक्लेम्पसिया में इंक्लूडेड है, मैं कह रहा हूं अभी भी है, लेकिन माइल्ड और सीवियर के जो कॉम्प्लिकेशन जो हैं, जो इसके सिम्टम्स है उसको हटा दिया गया है। मेनली इसके अंदर क्या इंक्लूड किया गया है, एक तो बीपी को इंक्लूड किया गया है, एक एंड ऑर्गन डैमेज के साइन इंक्लूड किए गए हैं। तो माइल्ड के अंदर no sign of, no sign of end organ damage, end organ damage, और यहां पर साइन आते हैं sign of end organ damage. तो कौन कौन से साइन है वो मैं आपको बता चुका हूं। तो एंड ऑर्गन जो डैमेज है दोस्तों उसके साइन यहां पर देखने को मिलते हैं। फिर भी मैं आपको प्रोटीन यूरिया के अकॉर्डिंग बता देता हूं, क्योंकि हो सकता है कि हमारे एग्जामिनर है वो क्वेश्चन को पुरानी बुक से उठा ले, तो भी आपको थोड़ा सा क्या होना चाहिए, इसको पता होना चाहिए। इसके अंदर जो प्रोटीन यूरिया है दोस्तों वो लेस देन 5 ग्राम होता है पर 24 आवर्स में, और इसके अंदर मोर देन 5 ग्राम होगा। बस इतना याद रख लेना, मोर देन 5 ग्राम, बस बस इतना याद रख लो आप। तो लेस देन 5 ग्राम है, इधर क्या है मोर देन 5 ग्राम होता है। लेकिन इसको अब इंक्लूड नहीं करते हैं, इसको हटा दिया गया है। सिर्फ और सिर्फ हम क्या देखते हैं, दो चीजें देखते हैं अब, एक बीपी देखते हैं, एक एंड ऑर्गन जो डैमेज के साइन प्रेजेंट है या नहीं है वो देखते हैं। लेकिन फिर भी आपको अगर मान लो आप कहोगे सर बता ही दो, तो ये भी थोड़ा सा देख लेना। अगर प्रोटीन का एक्सक्रीशन 5 ग्राम से कम हो रहा है तो माइल्ड होगा, और अगर 5 ग्राम से ज्यादा हो रहा है दोस्तों तो फिर इसे हम क्या बोलेंगे, सीवियर बोलेंगे। इसके बाद आ जाओ नेक्स्ट, हेल्प सिंड्रोम भी आता है। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं सर हेल्प सिंड्रोम क्या होता है, तो प्रीएक्लेम्पसिया के कॉम्प्लिकेशन के कारण क्या हो सकता है, हेल्प सिंड्रोम हो सकता है। तो H for haemolysis, H for haemolysis होता है, एलिवेटेड, एलिवेटेड लीवर एंजाइम्स, जो लीवर के जो एंजाइम्स है वो बढ़ जाएं, या फिर क्या हो जाए दोस्तों, प्लेटलेट एक लाख से कम हो जाए तो लो प्लेटलेट। वैसे डेढ़ लाख तक नॉर्मल होती है, लेकिन यहाँ पर प्रेगनेंसी में हम एक लाख से कम मानते हैं, तो लो प्लेटलेट काउंट हो जाए तो इसे हम किस नाम जानते हैं, हेल्प सिंड्रोम के नाम से जानते हैं। ये भी प्रीएक्लेम्पसिया के कॉम्प्लिकेशन के रूप में आ सकता है। ये पहले यूज करते थे biomarker of the pregnancy induced hypertension, मान लो ये आजकल यूज नहीं किया जाता है कि मतलब ऐसा कौन सा केमिकल है जो हम देखें वो बढ़ता है जिसके कारण प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड जो हाइपरटेंशन हम उसको कह सकते हैं। आजकल इसे यूज नहीं करते, लेकिन फिर भी लिख लो, क्वेश्चन का कोई भरोसा नहीं है। सीरम यूरिक एसिड जो लेवल है दोस्तों, यूरिक एसिड का जो लेवल है वो उसे हम क्या मानते हैं कि भाई ये सजेस्ट करता है किसको, प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन को बढ़ा हुआ, कितना, लगभग 4.5 एम जी पर डीएल से अगर ये ज्यादा हो जाता है तो ये सजेस्ट करता है, पीआईएच को सजेस्ट करता है। लेकिन आजकल इसको नहीं मानते हैं, लेकिन हो सकता है पुरानी बुक से कोई भी क्वेश्चन उठा ले और दे दे तो आपको पता तो होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है, बस अब थोड़ा ही बच रहा है, अलार्मिंग साइन या इंपेंडिंग साइन। मतलब कोई भी फीमेल दोस्तों ये उस चीज को सजेस्ट करा कि वो एक्लेम्पसिया की तरफ जा रही है, तो आपको कैसे पता लगेगा, तो उन्हें हम किस नाम से जानते हैं, अलार्मिंग साइन या इंपेंडिंग साइन के नाम से हमने जानते हैं। तो मेनली कौन कौन से देखने को मिलते हैं, एपिगैस्ट्रिक पेन, ठीक है, वो एंड स्टेज वाले में आए थे ना, वो ऐसी चीजें आएंगी इसमें जो फीमेल खुद फील कर सकती है। तो फीमेल फील कर सकती है एपिगैस्ट्रिक पेन को या नहीं कर सकती, फीमेल हेडेक को फील कर सकती है या नहीं कर सकती, और फीमेल विजुअल डिस्टर्बेंस को फील कर सकती है या नहीं कर सकती। तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, अलार्मिंग साइन या इंपेंडिंग साइन के नाम से हम इन्हें जानते हैं। अगर फीमेल को ये चीजें साइन आ रहे हैं ना तो वो सजेस्ट कर रहा है कि वो हो सकता है कि उसको आगे जाके क्या हो जाए दोस्तों, एक्लेम्पसिया भी हो सकता है। इसके बाद ट्रीटमेंट पे आते हैं। क्वेश्चन आए कि drug of choice in pre eclampsia आए, एक्लेम्पसिया आए, क्रोनिक हाइपरटेंशन आए या हाइपरटेंसिव क्राइसिस आए, इनमें से कोई भी चीज पूछता है ना तो इसका आंसर आएगा लाबेटालोल। फिर आता है दोस्तों कि drug of choice in chronic hypertension, तो मैंने अभी, अभी आपको लिखा है भाई कोई सी भी हो इनमें सबका ड्रग ऑफ चॉइस क्या होगा, लाबेटालोल होगा, तो इसका ड्रग ऑफ चॉइस भी क्या आएगा दोस्तों, लाबेटालोल ही आएगा। लेकिन क्वेश्चन ये आ जाए कि भाई दूसरी ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी होती है, अगर आप लाबेटालोल यूज नहीं कर रहे हो दोस्तों तो क्या यूज करोगे, तो इसके अंदर आप क्या यूज करोगे, मिथाइल डोपा। क्या यूज करोगे, मिथाइल डोपा यूज करोगे। और यहां पर हाइपरटेंशन क्राइसिस के अंदर पूछे, ठीक है, बीपी सीवियर से भी ज्यादा हो जाए दोस्तों तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, हाइपरटेंसिव क्राइसिस के नाम से जानते हैं। तो उसमें वहां पर भी दिखा है मैंने लाबेटालोल तो आएगा, तो इसमें आएगा हाइड्रालेजिन, क्या आएगा, हाइड्रालेजिन। दूसरी ड्रग ऑफ चॉइस क्या आएगी, हाइड्रालेजिन आएगी। इसके बाद नेक्स्ट है मैक्सिमम डोज ऑफ लाबेटालोल आप कितनी दे सकते हो, तो 220 एमजी दे सकते हो।
ठीक है, वैसे पहले 20 से स्टार्ट किया जाता है, आजकल 10 से स्टार्ट करते हैं, 10 देंगे फिर 20 देंगे फिर 40 40 ऐसे करके मैक्सिमम कितनी दे सकते हैं, 220 एमजी दे सकते हैं। ठीक है, 220 एमजी दे सकते हैं। Drug of choice in refractory hypertension, आपने सब कुछ दे लिया फिर भी बीपी जो है दोस्तों वो क्या नहीं हो रहा, कम नहीं हो रहा, तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, रिफ्रैक्टरी हाइपरटेंशन के नाम से जानते हैं। तो इसके अंदर आएगा सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड, सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड, फिर हमें ये ड्रग देनी पड़ेगी। रिफ्रैक्टरी का मतलब हिल ही नहीं रहा है, बीपी कम ही नहीं हो रहा है, आपने सब कुछ करके देख लिया तो भी कम नहीं हो रहा है, तो उसे हम सोडियम नाइट्रोप्रूसाइड देंगे। सेफेस्ट ड्रग आए अगर पीआईएच के अंदर तो मिथाइल डोपा आएगा आंसर, मिथाइल डोपा। और एंटी कन्वल्सिव ड्रग के रूप में कौन सी यूज करते हैं, तो M G S O four use करते हैं। एक वीडियो है, आप एक बार सर्च करना M, M G S O four team nursing classes, मैंने इसको M G S O four को अच्छे से एक क्वेश्चन है उसमें पूरा करवा रखा है, उसको जरूर देख लेना एक बार आप, ताकि एक घंटे का टाइम बच जाए हमारा। देखो जेस्टेशनल अगर हाइपरटेंशन, सिर्फ जेस्टेशनल हाइपरटेंशन है किसी भी फीमेल को, तो आप क्या मैनेजमेंट करोगे दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ जेस्टेशनल हाइपरटेंशन है ना, तो हम प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करेंगे और जैसे ही प्रेगनेंसी 37 वीक या उससे ज्यादा की हो जाती है तो फिर हम क्या कराएंगे दोस्तों, डिलीवरी करवा देंगे। दूसरा, अगर किसी भी फीमेल को दोस्तों माइल्ड प्रीएक्लेम्पसिया है तो भी सेम करेंगे, कंटिन्यू करेंगे हम प्रेगनेंसी को और फिर उसको कंटिन्यू करके 37 वीक तक लेके जाएंगे और उस 37 वीक उससे ज्यादा होने पर फिर हम क्या करवाएंगे, उसकी डिलीवरी करवा देंगे। वेजन डिलीवरी भी हो सकती है ना। इसके बाद क्वेश्चन है सीवियर प्रीक्लेम्पसिया, कुछ नहीं देखेंगे, हमें कोई कंडीशन नहीं देखनी है दोस्तों। सबसे पहले बस ये ध्यान रखना है कि बस 34 वीक तक प्रेगनेंसी चली जाए। कितने वीक तक चली जाए, 34 वीक तक, ताकि लंग्स क्या हो जाए दोस्तों, मैच्योर हो जाए। और अब एक बार अगर लंग्स मैच्योर हो गए तो फिर हम क्या करवा देंगे दोस्तों, डिलीवरी करवा देंगे। क्वेश्चन है कि भाई एक्लेम्पसिया, एक्लेम्पसिया के अंदर कुछ नहीं है, डायरेक्टली डायरेक्टली आपको उसी टाइम क्या करवाना पड़ेगा दोस्तों, डिलीवरी करवानी पड़ेगी, सिजेरियन सेक्शन करवाना पड़ेगा, इररेस्पेक्टिव सेक्शन लिख लो डायरेक्टली, सिजेरियन सेक्शन करवाना पड़ेगा इररेस्पेक्टिव ऑफ जेस्टेशनल एज। मतलब आपको ये नहीं देखना कि भाई कितनी जेस्टेशनल एज है, irrespective of gestational age, gestational age को बिना देखे हमें क्या करवानी पड़ेगी दोस्तों, डिलीवरी करवानी पड़ेगी। सेम इसमें आएगा, ठीक है, प्रीएक्लेम्पसिया विद हेल्प सिंड्रोम है तो भी बिना कोई एज के, कोई एज नहीं देखेंगे कितनी जेस्टेशनल एज है, हम सिजेरियन सेक्शन करवाएंगे। और इसमें भी अगर दोस्तों प्रीएक्लेम्पसिया के साथ अगर फीटल डिस्ट्रेस है तो सेम कंडीशन में भी हम सिजेरियन सेक्शन करवाना ही पड़ेगा बिना कोई एज को देखे हुए। तो सारी कंडीशंस बता दी आपको, एग्जाम में किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है कि फीमेल है उसकी ये कंडीशन है, ये कंडीशन होगा तो क्या होगा, ये कंडीशन है तो क्या होगा। तो सारी कंडीशंस के मैंने आपको क्या बता दिया दोस्तों, ट्रीटमेंट बता दिया है। इसी के साथ में हमारा ये क्वेश्चन जो तो समाप्त होता है। बहुत सारी चीजें मैंने बता दी, मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर कोई एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेगा। प्री एक्लेम्पसिया पूरी डिजीज पढ़ा दी है मैंने आपको प्री एक्लेम्पसिया।
ठीक है, ये हो ही गया ना। अब इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब दो क्वेश्चन बच रहे हैं हमारे, शायद दो है, एक ही है, एक ही है। एक client visiting the prenatal clinic for the first time, एक क्लाइंट है जो पहली बार प्रीनेटल क्लिनिक में आया है दोस्तों, ask a nurse about the probability of having twins. भाई ट्विंस के होने के जो चांसेस है ना वो कितने हो, होते हैं, because her husband is one of a pair of the fraternal twins. उसका जो, उसका जो हस्बैंड है ना दोस्तों वो क्या है, फ्रेटर्नल ट्विंस है। अभी बात करेंगे हम फ्रेटर्नल ट्विंस की क्या है। वो कह रहे कि मेरा हस्बैंड है ना दोस्तों वो क्या है, फ्रेटर्नल ट्विंस है। तो नर्स को ये बताना कि कितने ज्यादा चांसेस होंगे उसके खुद के जो बच्चे होंगे उनके ट्विंस होने के। तो चलो बढ़ते हैं। अगर दो बच्चे होते हैं किसी की सिमिल्टेनियसली एक प्रेगनेंसी के अंदर अगर दो बच्चे डेवलप हो रहे हैं दोस्तों, तो दो या दो से ज्यादा बच्चे डेवलप हो रहे हैं तो मल्टीपल प्रेगनेंसी कहलाएगा। और अगर दो डेवलप हो रहे हैं तो इसे हम क्या बोलेंगे दोस्तों, ट्विंस बोलेंगे। तीन हो रहे हैं तो इसे हम क्या बोलेंगे, ट्रिपलेट्स बोलेंगे। तीन हो रहे हैं तो क्या बोलेंगे, ट्रिपलेट्स बोलेंगे। चार हो रहे हैं तो इसे क्या बोलेंगे हम, क्वाड्रुप्लेट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, क्वाड्रुप्लेट। पांच हो रहे हैं तो इसे हम क्या बोलेंगे, क्विंटुप्लेट। क्या बोलेंगे, क्विंटुप्लेट। और अगर छह हो रहे हैं दोस्तों तो सेक्सटुप्लेट बोलेंगे। सिक्स नहीं है, ध्यान रखना ये, सेक्सटुप्लेट बोलेंगे। अगर छह है तो उस बच्चों को क्या बोलेंगे हम दोस्तों, सेक्सटुप्लेट। अब सात हैं उसको छोड़ो, सब फिर मल्टीप्लेट्स हैं वो, ठीक है, छह तक याद कर लो, बहुत है। इसके बाद है next question, type of twins. Twins कितने प्रकार के हो सकते हैं दोस्तों, दो प्रकार के हो सकते हैं ट्विंस। एक है मोनोजाइगोटिक और दूसरा होता है दोस्तों डाईजाइगोटिक। डाईजाइगोटिक। मोनोजाइगोटिक का मतलब क्या होता है दोस्तों कि भाई मोनोजाइगोटिक का मतलब ये होगा कि एक ही जाइगोट बन रहा है। तो एक ही जाइगोट बनने का मतलब क्या हुआ दोस्तों कि एक ही ओवम था, उस एक ही क्या था दोस्तों, स्पर्म था, इसने इसको फर्टिलाइज किया, एक जाइगोट बन गया। एक जाइगोट बनने के बाद में ये जाइगोट क्या हुआ दोस्तों, आगे जाके क्या हुआ दोस्तों, डिवाइड हुआ। एक जाइगोट बनने के बाद में ये आगे जाके क्या हुआ दोस्तों, डिवाइड हुआ। तो फिर इसे हम किस नाम से जानेंगे, मोनोजाइगोटिक के नाम से जानेंगे। अब कोई भी सेल जो डिवाइड हो रही है दोस्तों उसका क्लीवेज हो रहा है, एक तरह से माइटोसिस मान लो आप, अगर एक सेल से दो सेल बन रही हैं, वो क्लीवेज हो रही है, ब्रेकडाउन हो रहा है, तो एक बात बताओ उसके जो क्रोमोसोम का जो पैटर्न है वो चेंज होगा क्या? सेल तो सेम ही है ना, तो क्रोमोसोम क्या रहेंगे दोस्तों, सेम रहेंगे। तो इसलिए ऐसे जो ट्विंस जो होते हैं जो एक ही जाइगोट से बनते हैं, एक ही ओवम और एक ही स्पर्म से मिल रहे हैं, तो क्रोमोसोम भी सेम ही रहेंगे दोनों के अंदर, हर चीज दोनों के अंदर क्या मिलेगी दोस्तों, सेम मिलेगी। इसलिए इन्हें हम एक ही ओवम है इसलिए इन्हें हम यूनी ओवुलर भी बोलते हैं। एक ही जाइगोट है तो मोनोजाइगोटिक बोल दिया, दोनों के गुण मिलते हैं तो आइडेंटिकल ट्विन भी बोलते हैं, आइडेंटिकल ट्विन। अब डाइजाइगोटिक मतलब क्या होगा दोस्तों कि यहां पर दो ओवम होंगे और दो ही क्या होंगे दोस्तों, स्पर्म होंगे। तो दो ओवम और दो स्पर्म होने के कारण, दो ओवम और दो स्पर्म होने के कारण दोस्तों जो ट्विंस बनेंगे उन्हें हम किस नाम से जानेंगे, डाइजाइगोटिक। क्यों कि यहां पर एक जाइगोट बनेगा और इसका भी एक जाइगोट बनेगा, तो दो अलग-अलग क्या बने दोस्तों, जाइगोट बने, और आगे अलग-अलग ही क्या होंगे जाके ये दोस्तों क्या होंगे, डेवलप होंगे। तो इसे हम किस नाम से जानेंगे, डाइजाइगोटिक ट्विंस भी बोलते हैं इनको हम। नॉन आइडेंटिकल, अब दोनों अलग ही हैं, देखो दोनों ओवम अलग हैं, दोनों स्पर्म अलग हैं, तो दोनों स्पर्म के जो क्रोमोसोम पैटर्न है, जीन का जो पैटर्न है दोस्तों वो क्या होगा, अलग-अलग होगा।
ठीक है, दोनों ओम है वो भी क्या है, अलग अलग है, तो दोनों की जो प्रॉपर्टीज होंगी वो भी क्या होंगी दोस्तों, अलग अलग होंगी। तो इसे हम डाइजाइगोटिक भी बोलते हैं, नॉन आइडेंटिकल भी बोलते हैं, नॉन आइडेंटिकल भी बोलते हैं, बिन ओवुलर भी बोलते हैं। भाई दो ओम थे, क्या बोलेंगे, बिन ओवुलर बोलेंगे। और इसमें फादर का भी थोड़ा सा रोल था, तो ये इसे हम क्या बोल देंगे, फ्रेटर्नल भी बोल देंगे। इसे हम और किस नाम से जानेंगे, हम फ्रेटर्नल के नाम से भी जान सकते हैं। तो ये फ्रेटर्नल भी हम इसे कह सकते हैं, ठीक है। तो ये फ्रेटर्नल, क्योंकि दो स्पर्म थे ना, स्पर्म कितने हैं, दो है, तो इसलिए इसे हम फ्रेटर्नल ट्विंस बोल देंगे। तो इस क्वेश्चन में भी आया था कि फ्रेटर्नल ट्विंस क्या होता है। इसके बाद क्वेश्चन, चलो एक बार डिफरेंस पढ़ लेते हैं, फिर बाद में आएंगे इस पे। मोनोजाइगोटिक और डाइजाइगोटिक में क्या डिफरेंस है? स्पर्म कितना होगा मोनोजाइगोटिक में दोस्तों? मोनोजाइगोटिक के अंदर अगर एक ही जाइगोट बना है तो एक स्पर्म होगा और एक ही क्या होगा, ओम होगा। डाइजाइगोटिक के अंदर दो ही क्या होंगे, स्पर्म होंगे और दो ही क्या होंगे दोस्तों, ओम होंगे। जाइगोट मोनोजाइगोटिक तो एक ही जाइगोट बनेगा, डाइजाइगोटिक का तो कितने जाइगोट बनेंगे, दो जाइगोट बनेंगे, ठीक है। इसको किस किस नाम से जाना जाता है, तो मैंने आपको पीछे लिखवा रखा है, उनको आप वापस से एक बार लिख लेना, सारे नाम क्या क्या लिखवा रखे हैं। सेक्स है दोस्तों, जब एक ही जाइगोट से बना है तो यहाँ पर सेम होगा और यहाँ पर लिख देते हैं कि डिफरेंट होगा, लेकिन सेम भी हो सकता है, ध्यान रखना, यहाँ पे डिफरेंट भी हो सकता है, सेम भी हो सकता है। भाई हो सकता है कि जो, जो स्पर्म जो आए थे दोनों ही एक्स लेके आए हों, ट्वेंटी टू एक्स लेके आए हों, तो दोस्तों ट्वेंटी टू एक्स लेके आएंगे, ठीक है, तो सेम भी हो सकता है, और एक हो सकता है ट्वेंटी टू एक्स लेके आए हो, एक हो सकता है ट्वेंटी टू वाई लेके आया हो, तो डिफरेंट भी हो सकता है। तो जो एकदम डिफरेंट लिख देते हैं ना वो थोड़ा सा गलत है। ब्लड ग्रुप दोस्तों इन, इनका हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा, इनका वही डिफरेंट भी हो सकता है, सेम भी हो सकता है। भाई सेम भी तो ब्लड ग्रुप हो सकता है ना, क्या दिक्कत है। तो इनमें दोनों पॉसिबिलिटीज होती हैं, ठीक है। हम लिखने के लिए कई बार लिख देते हैं कि भाई डिफरेंट होगा, लेकिन सेम भी हो सकता है और डिफरेंट भी हो सकता है। इसके बाद नेक्स्ट फिनोटाइप, मतलब दिखने में कैसे होंगे दोस्तों ये, तो इनका फिनोटाइप क्या होगा, सेम होगा, दिखने में भी एक जैसे ही रहेंगे। ये क्या हो सकते हैं, ये डिफरेंट ही होंगे, हो नहीं सकता ये होंगे ही डिफरेंट, ठीक है। जीनोटाइप, जीन्स दोस्तों इनके अंदर जीन क्या रहेंगे, सेम रहेंगे, क्योंकि एक ही ओम और एक ही स्पर्म से बने हैं ये, और इनके जीन क्या रहेंगे, डिफरेंट रहेंगे, डिफरेंट। स्किन ग्राफ्टिंग दोस्तों तो सेम ही बॉडी है तो एक्सेप्टेबल होगी, और इनकी एक्सेप्टेबल नहीं होगी, not acceptable, not acceptable. Pen change कर लेता हूं, नहीं तो दिखेगा नहीं बाद में, नॉन एक्सेप्टेबल होगा। चलो ये हो गया। इसके बाद आ जाओ next type of monozygotic. Monozygotic जो ट्विंस है ना दोस्तों, एक ही जाइगोट बना तो उससे बच्चे आगे बनेंगे ना जाके, देखो एक ही बना, जैसे एक ही जाइगोट बना, अब ये एक जाइगोट अगर दोस्तों मतलब कि यूटेराइन कैविटी में पहुंचने से पहले पहले, मतलब कि मोरुला ही बनाओ, ज्यादा से ज्यादा क्या बनाओ दोस्तों, मोरुला बनाओ, क्योंकि तीन दिन तक यूटेराइन कैविटी में रहता है और चौथे दिन, सॉरी तीन दिन तक फैलोपियन ट्यूब में रहता है और चौथे दिन किसमें एंटर करता है, यूटेराइन कैविटी में एंटर करता है, ठीक है। देखो थोड़े से मेरे पास टाइम की कमी है, नहीं मैं बहुत अच्छे से और डिटेल में समझाऊं, लेकिन कितनी देर लूं क्लास।
यहां पर मान लो एम्पुला पार्ट के अंदर क्या बना दोस्तों, फर्टिलाइज्ड ओवम बना। अब ये ओवम जो है दोस्तों यहां तक कितने दिन तक रहता है, तीन दिन तक रहता है। तो ये कह रहे हैं कि ये कंडीशन यहां से यहां एक सेल से दो सेल, दो से चार, आठ, सोलह और सोलह चौसठ तक बनते हैं, मोरूला कहलाता है। तो ये जो मोरूला जब तक बने ना, उससे पहले ये यहाँ पर क्या हो जाए दोस्तों, डिवाइड हो जाए, एक सेल कितनी सेलों में कन्वर्ट हो जाए, अलग अलग मतलब सेपरेट हो जाए। ये ये क्या हो जाए दोस्तों, सेपरेट हो जाए, ठीक है। ऐसे जरूरी नहीं है कि भाई दो सेल बनने पे सेपरेट हो, नहीं, हो सकता है कि चौसठ सेल बनने पे भी बत्तीस बत्तीस हो जाए, सोलह होने पे आठ आठ सेल हो जाए, ठीक है, ऐसे भी हो सकता है। तो यहाँ पर जाइगोट क्या हो जाए दोस्तों, चेंज हो जाए। तो क्या कंडीशन बनी कि भाई बहत्तर घंटे से पहले पहले क्या हो गया, चेंज हो गया। दूसरा दोस्तों चौथे से आठवें दिन क्या हो, चेंज हो। इसके बाद नौवें से और चौदहवें दिन क्या हो दोस्तों, चेंज हो। और यहां पर क्या है दोस्तों, लगभग चौदह दिन के बाद क्या हो दोस्तों, दोनों चेंज का मतलब दोनों सेपरेट हो, चेंज बोल रहा हूं मैं, सेपरेट हो। चौदह दिन के बाद क्या हो, सेपरेट हो। देखो आठवें दिन बनती है एमनियन, एक कंसेप्ट जरूर याद रख लेना। आठवें दिन बनती है एम सॉरी कोरियोन, आठवें दिन बनती है कोरियोन और दसवें दिन बनती है एमनियन, इसको जरूर याद रख लेना। आठवें दिन कोरियोन बनती है और दसवें दिन एमनियन बनती है। अब देखो बहत्तर घंटे से अगर पहले पहले हो गया ना, तो मतलब आगे जाके भाई अभी तक न कोरियोन बनी न एमनियन बनी। क्यों? कोरियोन आठवें दिन बनेगी, एमनियन कौन से दिन बनेगी दोस्तों, दसवें दिन बनेगी। तो इसका मतलब ऐसे बेबी के अंदर आगे जाके अलग अलग क्या बनेगी, कोरियोन लेयर बनेगी, अलग अलग एमनियन बनेगी। क्यों? क्योंकि अब ये दोनों ही क्या हो गए हैं, ये दोनों ही क्या हो गए हैं दोस्तों, सेपरेट हो गए हैं। ये सेपरेट यहां हो गया, ये सेपरेट यहां हो गया। अब दोनों बेहतर घंटे में सेपरेट हो गए। अब ये यूट्राइन कैविटी के अंदर जाएंगे, दोनों अलग अलग जाएंगे, दोनों अपनी अपनी बाहर वाली लेयर बनाएंगे, कोरियोन बनाएंगे, अलग अलग क्या बनाएंगे दोस्तों, एमनियन लेयर बनाएंगे, ठीक है। तो कोरियोन और एमनियन दोनों क्या बनेंगे, अलग अलग, दोनों का अलग अलग क्या बनेगा, प्लासेंटा बनेगा, और दोनों अलग अलग बिल्कुल क्या रहेंगे, बेबी रहेंगे। तो इस प्रकार के जो ट्विन है इसे हम किस नाम से जानते हैं, डाई कोरियोनिक डाई एमनियोटिक ट्विन के नाम से जानते हैं। डाई मतलब दो, दो कोरियोन और दो ही क्या होते हैं, एमनियन। तो डाई कोरियोनिक डाई एमनियोनिक, तो ध्यान रखना ऐसे बेबी के अंदर दो कोरियोन रहेंगी अलग अलग, मतलब दोनों क्या रहेंगी, एमनियन रहेंगी, दो ही प्लासेंटा होंगे, दो ही बेबी रहेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है। अगला दोस्तों मैंने कहा कि लगभग आठवें दिन तक क्या बन जाती है दोस्तों, कोरियोन बन जाती है। अब कोरियोन अगर बन गई, अगर मान लो कि चौथे दिन के बाद हुआ और उसके बाद मान लो क्या बन गई, कोरियोन लेयर बन गई, तो कोरियोन लेयर बन गई दोस्तों, उसके बाद सेपरेट हुआ, तो कोरियोन तो एक ही है ना। अब आगे जाके तो एमनियन दो हो सकती है। देखो कैसे मैं समझाता हूं। ये यहां पर आके क्या हुआ दोस्तों, या ये वाली बाहर वाली लेयर बन चुकी है, ऐसे मान लो एक, तब अंदर ही बेबी क्या हुआ, सेपरेट हुआ, ये अंदर ही एक सेपरेट हो गया। अंदर ही अगर ये क्लीवेज हुआ, इसका ब्रेकडाउन हुआ दोस्तों, तो ये वाली लेयर तो बन चुकी, बाहर वाली कोरियोन तो क्या हो चुकी, बन चुकी। अब यहां पर दो क्या बनेंगी, एमनियन बनेंगी।
एमनियन लेयर जरूर दो बनेंगी। कोरियन एक बनी है तो प्लासेंटा भी कितना रहेगा, एक ही रहेगा। दोनों का क्या रहेगा दोस्तों, सेम एक ही प्लासेंटा रहेगा। लेकिन एमनियन जो लेयर है जिसमें बेबी रहेगा वो क्या रहेंगी दोस्तों, इसके अंदर दो रहेंगी। क्यों? क्योंकि एमनियन तो अभी बनी नहीं है ना, तो एमनियन तो बाद में बनेगी, तो एमनियन बनेगी तो एमनियन कितनी बनेगी, दो बनेगी, लेकिन कोरियन बन चुकी एक, और एक ही कोरियन बनती है तो प्लासेंटा भी कितना बनता है, एक बनता है। तो इसलिए ध्यान रखना इस कंडीशन में क्या होगा, मोनोकोरियोनिक और डाई एमनियोटिक होगा। क्या होगा, मोनोकोरियोनिक डाई एमनियोटिक। तो एक कोरियन होगा, लिख लेना, एक कोरियन होगा, ठीक है, एक ही प्लासेंटा होगा और दो क्या होंगी, एमनियन होंगी, लेकिन बेबी भी कितने रहेंगे, दो ही रहेंगे, दो बेबी रहेंगे। नेक्स्ट, अब आगे जाके क्या होगा दोस्तों, एमनियन भी बन ली। अगर एमनियन बनने के बाद में दोनों क्या हो रहे हैं दोस्तों, सेपरेट हो रहे हैं। अब एमनियन तो एक बन चुकी तो बन चुकी बस, तो इस कंडीशन में क्या होगा, एक ही कोरियन बनेगा, एक ही कोरियन रहेगी, एक ही क्या रहेगी दोस्तों, एमनियन रहेगी, लेकिन बेबी कितने रहेंगे दोस्तों, बेबी यहाँ पे दो रहेंगे और प्लासेंटा भी एक ही होगा, प्लासेंटा भी एक ही होगा। कंजॉइंट ट्विंस का मतलब क्या है दोस्तों, चौदह दिन के बाद में जब योक सैक बन गया और जो बेबी है उनका भी फॉर्मेशन हो गया, लेकिन दोस्तों चौदह दिन के बाद में अगर वो सेपरेट होने की कोशिश करेंगे तो सेपरेट नहीं हो पाएंगे और बेबी क्या रहते हैं दोस्तों, अटैच्ड रहते हैं। इसे हम कंजॉइंट ट्विंस या फिर सीमेज ट्विंस के नाम से जानते हैं। जो दो बेबी एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं ना, इसे हम किस नाम जानते हैं, कंजॉइंट ट्विंस या फिर सीमेज ट्विंस के नाम से हम इसे जानते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर कोरियोन एक रहेगा, एमनियन भी एक रहेगी, ठीक है, बेबी रहेंगे तो दो, लेकिन दोनों क्या रहेंगे दोस्तों, अटैच्ड रहेंगे। ठीक है, और प्लासेंटा भी कितना रहेगा, एक रहेगा। तो इसे हम कंजॉइंट या सेम है। तो ये चारों हैं, इनका जो डिफरेंस है एक बार इनको थोड़ा सा देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। ये इतना ज़्यादा टफ नहीं है, थोड़ा सा समझोगे तो हो जाएगा क्लियर आपको। अब क्वेश्चन आता है दोस्तों कि भाई क्रैनियोपेगस क्या होता है। तो अगर बेबी हेड पर से अटैच है ना दोनों बेबी, ये कंजॉइंट ट्विंस के टाइप है, जो अभी हमने कंजॉइंट फीमेल ट्विंस देखा उनके टाइप है। अगर बेबी हेड पे से अटैच है तो क्रैनियोपेगस कहलाएगा, अगर एब्डोमेन पे से अटैच है तो थोरैकोपेगस कहलाएगा। ठीक है, थोरैक्स नहीं लिख रहा हूं मैं, ध्यान रखना, ये मोस्ट कॉमन होता है, सब में सबसे मोस्ट कॉमन कौन सा होता है, थोरैकोपेगस होता है। ठीक है, इस्चियोपेगस का मतलब क्या होगा दोस्तों, बैक से, बैक से अगर अटैच्ड है या इस्चियल बोन से अटैच्ड है तो इस्चियोपेगस कहलाएगा ये। ठीक है, रैकीपेगस का मतलब क्या होगा दोस्तों, हेड से लेकर और बटक्स तक, हेड से लेकर और अगर बटक्स तक पूरा का पूरा अटैच है तो इसे हम क्या बोलेंगे, हम रैकीपेगस बोलेंगे, इसे हम रैकीपेगस बोलेंगे। ठीक है, इंसिडेंस देखो, डाइजाइगोटिक जो ट्विंस हैं वो ढाई सौ में एक होते हैं, वन इन टू फिफ्टी, ढाई सौ के अंदर कितने होते हैं दोस्तों, एक होता है। जबकि मोनोजाइगोटिक जो ट्विंस जो होते हैं ना, इनका जो इंसिडेंस है वो अलग तरीके से चलता है। एक बार इनकी हम बात करते हैं। मोनोजाइगोटिक की अगर हम बात करें दोस्तों, तो जैसे नाइजीरिया जैसी कंट्री है, नाइजीरिया जैसी कंट्री है दोस्तों, वहां पर 20 बच्चों में ही एक बच्चा होता है। जापान जैसी कंट्री जिसमें बहुत ज्यादा में से 200 में से बहुत कम, मतलब इसमें कम हो गई, ये बहुत ज्यादा हो गई, तो नाइजीरियन जो कंट्री है उनमें कम, या फिर अफ्रीकन कंट्रीज बोल सकते हैं उनमें क्या होता है, ज्यादा होता है, तो 20 में एक होता है, मतलब 20 प्रेगनेंसी में एक ट्विंस होना कितनी बड़ी बात है। और यहाँ पर जापान में बहुत ही रेयर है, 200 में से एक होता है, और इंडिया के अंदर अगर पूछे तो 80 में से एक, कितने में से होता है, 80 में एक होता है मोनोजाइगोटिक। कोई डाइजाइगोटिक पूछे तो क्या बताओगे, भाई सब में ढाई सौ होता है, तो ढाई सौ में से एक होता है पूरे वर्ल्ड में ही। इसके लिए एक रूल भी दिया गया जो कि हैनले ने दिया था, ठीक है। इसके लिए हैनले ने क्या दिया था, एक रूल दिया था, इसे हैनले रूल बोलते हैं। हैनले कहते हैं कि ट्विंस होने की जो प्रोबेबिलिटी है ना वो 80 प्रेगनेंसी में एक होती है वर्ल्ड के अंदर, और ट्रिपलेट होने की जो प्रोबेबिलिटी है, ट्रिपलेट होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो 80 को 80 से गुणा कर दो उतनी होती है। और क्वाड्रुप्लेट होने की जो है, क्वाड्रुप्लेट होने के जो चांसेस हैं वो कितने होंगे, 80 80 गुणा 80, और इसे आगे भी निकाल सकते हो आप, ठीक है। इसके बाद में आगे आप क्विंटुप्लेट की कितनी हो जाएगी बताओ, बताओ Comment करके बताओ मुझे, क्विंटुप्लेट की कितनी हो जाएगी और सेक्सटुप्लेट की कितनी होगी, दोनों को लिखना। रिस्क फैक्टर में, रिस्क फैक्टर में देखो जैसे कंट्री है, कंट्री मैंने आपको बता दिया अफ्रीकन कंट्री या नाइजीरियन कंट्री लिखा है तो वहां पर क्या होते हैं, ज्यादा चांसेज होते हैं। क्वेश्चन है भाई फैमिली हिस्ट्री, हाँ मैटरनल अगर फैमिली हिस्ट्री है भाई ओम तो चाहिए ना, ज्यादातर ओम के चांसेस होते हैं भाई, ओम दो हो जाए तो, तो मैटरनल फैमिली हिस्ट्री है वो मोर ज्यादा क्या करती है दोस्तों, डिपेंड करती है। फ्रेटरनल इतनी नहीं करती है, पिता की तरफ से अगर है तो इतनी डिपेंड नहीं करती है, लेकिन अगर माता की तरफ से है तो ज्यादा क्या होते हैं दोस्तों, चांसेज होते हैं, क्योंकि माता दो ओम बनाएगी और दो ओम बनाएगी तो ज्यादा चांसेज होंगे। स्पर्म तो हमेशा ही ज्यादा ही रहते हैं, स्पर्म पे क्या फर्क पड़ता है, स्पर्म तो हमेशा ही ज्यादा होंगे, ठीक है। इसके बाद एज ऑफ मदर, तो एज ऑफ मदर जो लगभग 30 से 35 साल के बीच में होती है, उनके अंदर क्या होती है दोस्तों, ज्यादा चांसेज होते हैं। पारिटी में मल्टी पैरा में, ठीक है, मल्टी पारिटी में 5 से ज्यादा जिनकी होती है उनमें और भी ज्यादा चांसेज हो जाते हैं, जिनके 5 से ज्यादा हो उनके अंदर और भी ज्यादा चांसेस। एक ड्रग भी है दोस्तों, कोई पूछे कौन सी ड्रग के लेने से ट्विंस के ज्यादा चांसेस होते हैं, तो एक ड्रग है क्लोमिफेन सिट्रेट। क्लोमिफेन सिट्रेट के होने से क्या हो जाते हैं, ज्यादा चांसेज हो जाते हैं। आईवीएफ, आईवीएफ इसके चांसेस बहुत ज्यादा क्या करती है दोस्तों, इंक्रीज करती है। ये भी जरूर ध्यान रखना कि आईवीएफ से मोनोजाइगोटिक ट्विंस होने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। मोनोजाइगोटिक ट्विंस, मोनोजाइगोटिक ट्विंस होने के आईवीएफ से बहुत ज्यादा क्या होते हैं दोस्तों, चांसेस होते हैं। इसके बाद क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में दोस्तों एचसीजी का लेवल ज्यादा होगा, क्यों होगा भाई, मान लो ऐसी कंडीशन बता रहा हूं जिनके अंदर मान लो दो प्लासेंटा बन रहे हैं, दो कोरियन लेयर है, तो ज्यादा क्या होगा, सिंसिटिव ट्रोफोब्लास्ट लेयर भी दो बनेंगी, तो ज्यादा मात्रा में एचसीजी सीक्रेट होगा, तो उसके कारण वोमिटिंग भी क्या होगी, ज्यादा होगी, एचसीजी भी ज्यादा होगा। मदर का वेट भी क्या होगा दोस्तों, ज्यादा होगा, क्यों, क्योंकि पॉलीहाइड्रोएमनियोस देखने को मिलेगा ना, दोनों बच्चे एमनियोटिक फ्लूइड बनाएंगे, ठीक है। शेप ऑफ एब्डोमेन, भाई एब्डोमेन की जो गिर्थ है ना वो बढ़ जाती है, लगभग 100 सेंटीमीटर से भी क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। इसके कारण जो शेप बोलते हैं उसको हम बोलते हैं बैरियल शेप। क्या बोलते हैं हम? बैरियल शेप के नाम से हम उसे जानते हैं। तो बैरियल शेप देखने को मिलती है। इसके बाद अस्कल्टेशन अगर आप करोगे दोस्तों तो टू फीटल हार्ट साउंड सुनाई देंगी, ठीक है। एडिमा होने के चांसेस क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं, क्योंकि वेट ज्यादा होगा तो फीमेल के जो लेग है उनके ऊपर प्रेशर ज्यादा पड़ेगा, और जब प्रेशर ज्यादा पड़ेगा वेनस कंजेशन ज्यादा होगा, जिससे एडिमा ज्यादा होगी। Palpation of multiple fetal parts, कई सारे, क्योंकि दो बच्चे हैं तो ज्यादा फीटल पार्ट्स दिखाई देंगे, तो मल्टीपल फीटल पार्ट्स होने के चांसेस क्या होंगे दोस्तों, ज्यादा होंगे। इसके बाद एनीमिया, तो एनीमिया होने के चांसेस भी क्या होंगे, ज्यादा होंगे, क्योंकि दो बेबी होते हैं तो दो बेबी जो आयरन का जो कंजप्शन है ना दोस्तों वो क्या करते हैं, ज्यादा करते हैं। वैसे भी बेबी प्रेगनेंसी के दौरान आयरन को क्या करता है, स्टोर कर, वो स्टोर करता है, कलेक्ट करता है, ताकि ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान आयरन कम होता है, उस दौरान उस आयरन का क्या कर सके, यूज कर सके। देखो कितना दिमाग लगाता है बेबी। इस लाइन को दोबारा से सुनना रिपीट करके। इसके बाद बस लास्ट बच रहा है, फिर खत्म हो जाएगा ये हमारा टॉपिक भी, कि भाई वेजाइनल जो डिलीवरी जो होती है ना उसमें क्या, वेजाइनल डिलीवरी हम कब कब करते हैं, तो बेबी पहला जो बेबी है दोस्तों जिसका इंगेजमेंट हो रहा है ना वो फर्स्ट बेबी कहलाएगा, वो कम से कम किसमें होना चाहिए, वर्टेक्स के अंदर होना चाहिए। फर्स्ट बेबी अगर वर्टेक्स में है तब हम करवा सकते हैं, और सेकंड बेबी अगर वर्टेक्स में है तो भी हम वेजाइनल डिलीवरी करवाएंगे। अगर फर्स्ट बेबी दोस्तों वर्टेक्स में है और सेकंड बेबी अगर ब्रीच में है तो भी वेजाइनल डिलीवरी करवा सकते हैं, इसको बोलते हैं वेजाइनल ब्रीच डिलीवरी, ठीक है। और पहला बेबी अगर वर्टेक्स में है और दूसरा बेबी जो है दोस्तों वो ट्रांसवर्स लाई में है, ट्रांसवर्स लाई में है, तो पहले फर्स्ट बेबी की डिलीवरी करवा लेंगे वेजाइनल डिलीवरी, और फिर सेकंड जो बेबी है उसके अंदर हम पोडेलिक वर्जन करेंगे, मतलब उसको ट्रांसवर्स लाई से नीचे की तरफ लेके आते हैं, तो और फिर उसकी क्या करवाते हैं दोस्तों, डिलीवरी करवाते हैं, ठीक है। इंटरनल जो पोडेलिक वर्जन है वो उसको मतलब कि जैसे बेबी इस प्रकार से है तो उसको नीचे की तरफ लाया जाता है, नीचे की तरफ लाके फिर उसकी क्या की जाती है, डिलीवरी की जाती है। तो पोडेलिक वर्जन किया जाता है तो उससे होता है, तो ये कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगर अब बात करें कि भाई सिजेरियन कब कब किया जाएगा, तो अगर फर्स्ट बेबी दोस्तों ब्रीच में है, पहले ही अगर ब्रीच के अंदर प्रेजेंटेशन ही ब्रीच हो गई तो फिर तुम कर ही नहीं सकते कुछ भी, ठीक है। फर्स्ट बेबी ब्रीच में हो या दोनों बेबी किस में हो, ट्रांसवर्स लाई में हो, both baby in baby in transverse lie हो या पहला बेबी भी ट्रांसवर्स लाई में हो तो भी करते हैं, ठीक है। तो इन कंडीशन के अंदर अगर ब्रीच में हो, दोनों ब्रीच में हो, बोथ इन ब्रीच, दोनों अगर ब्रीच में है तो भी, तो उस दौरान हमें क्या करना पड़ेगा, सिजेरियन सेक्शन करना पड़ेगा। एक दो क्वेश्चन और हैं वो और बता देता हूँ थोड़े से, फिर एक क्लास खत्म हो जाएगी हमारी। क्वेश्चन है कि use of methyl ergometrine. Actually में हम एंटीरियर शोल्डर की जब डिलीवरी करते हैं ना, फर्स्ट बेबी मतलब नॉर्मल डिलीवरी एक ही तो बेबी रहता है, तो हम मिथाइल इर्गोमेट्रिन दे देते हैं। लेकिन यहाँ पर यह जरूर ध्यान रखना होता है कि फर्स्ट बेबी के डिलीवरी के बाद में हम कभी भी नहीं देंगे मिथाइल इर्गोमेट्रिन। सेकंड बेबी की डिलीवरी के बाद, सेकंड बेबी का जब एंटीरियर शोल्डर जब डिलीवर हो जाए उसके बाद ही हम क्या देंगे, मिथाइल एर्गोमेट्रिन। तो इस चीज का हमेशा याद रखना चाहिए। कटिंग द कॉर्ड ध्यान रखना, नॉर्मल जो भी डिलीवरी होती है उसमें हम पाँच सेंटीमीटर पे कट करते हैं, लेकिन यहाँ पर हम आठ से और दस सेंटीमीटर पे क्या करते हैं, कट करते हैं, क्योंकि हो सकता है कि जो बेबी है दोस्तों उसके अंदर ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना पड़ सके, तो हम उसको वेसल्स का क्या करते हैं, यूज करते हैं, इसलिए हम आठ से दस सेंटीमीटर पे क्या करते हैं, यहाँ पे कॉर्ड को कट करते हैं। कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं, कुछ टर्मिनोलॉजी से रिलेटेड आते हैं, मैंने जो पढ़ा दिया ना पूरी डिजीज ही पढ़ाता हूँ फिर मैं ऐसे नहीं सोचता कि अब टाइम हो गया ये, तो आपको इससे बाहर कुछ नहीं आएगा मल्टीपल प्रेगनेंसी में। सुपर फेकेंडेशन अगर पूछे दोस्तों तो एक ही मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर, ठीक है, अगर एक ही मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर दोस्तों दो बार, दो बार क्या हो, सेक्सुअल इंटरकोर्स हो, फर्स्ट सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ, फिर दोबारा सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ, यहाँ पर एक ओवम था एक स्पर्म था, और यहाँ पर भी एक ओवम मिल जाए और एक स्पर्म मिल जाए, तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, सुपर फेकेंडेशन के नाम जानते हैं। बहुत ही रेयर कंडीशन होती है और ह्यूमंस के अंदर पाई जरूर जाती है। दूसरा होता है दोस्तों सुपर फिटेशन। इसमें क्या होगा कि पहली मेंस्ट्रुअल साइकिल आएगी और उसके बाद जो बेबी है वो सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा तो एक ओवम और एक जो स्पर्म है वो मिल जाएगा, लेकिन दोबारा से भी उसके मेंस्ट्रुअल साइकिल आएगा और दूसरे मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर दोबारा से उसको एक ओवम और एक क्या मिल जाएगा दोस्तों, स्पर्म मिल जाएगा। तो इसे हम किस नाम जानते हैं, सुपरफिटेशन। ये मनुष्य के अंदर नहीं पाया जाता है, ह्यूमंस के अंदर नहीं पाया जाता है, लेकिन ओबीजी की डीसी दत्ता की बुक में पाया जाता है, और जो वहां पाया जाता है तो आपको क्वेश्चन होने के चांसेस भी क्या होते हैं, ज्यादा होते हैं। एक होता है टीटीएस, क्या होता है, ट्विन ट्रांसफ्यूजन सिंड्रोम क्या होता है, तो अगर दोनों बेबी की जो ब्लड वेसल्स हैं दोस्तों वो अगर कनेक्टेड हो, दोनों बेबी की अगर ब्लड वेसल्स क्या हैं, कनेक्टेड हैं, तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, टीटीएस या ट्विन ट्रांसफ्यूजन सिंड्रोम के नाम से जानते हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों, एक जो बेबी है उसको एनीमिया की कंडीशन पाई जाती है, और एक जो बेबी है मतलब जो डोनर, डोनर डोनेट कर रहा है, जिससे ब्लड जा रहा है, उसके अंदर एनीमिया होगा, और दूसरा जो बेबी है उसके अंदर क्या पाया जाएगा, पॉलीसाइथेमिया पाया जाएगा। इसके अलावा एक जो बेबी है दोस्तों उसके अंदर ओलिगोहाइड्रोएमनियोज पाया जाएगा डोनर में, और दूसरा जो बेबी है उसके अंदर क्या पाया जाएगा, पॉलीहाइड्रोएमनियोज पाया जाएगा। ये भी ध्यान रख लेना। इसके बाद नेक्स्ट है कि एकार्डिकस ट्विंस क्या होता है, कि अगर एक ही हार्ट प्रेजेंट हो, अगर दोनों बेबी में एक ही क्या हो दोस्तों हार्ट प्रेजेंट हो, तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, एकार्डिकस ट्विन के नाम से जानते हैं। एक में वेनिसिंग ट्विन क्या होता है दोस्तों कि पहले स्टार्टिंग में दो ट्विंस हों और एक जो ट्विन है दोस्तों वो पता ही नहीं चले कि कहां गायब हो गया, डिसअपियर हो जाए, तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, वेनिस हो गया, साफ हो गया, वेनिसिंग ट्विन के नाम से जानते हैं। बेबी उस बॉडी उसको इंगल्फ कर लेती है, पता ही नहीं चलने देती कहां गया, ठीक है। कंप्रेसेस ट्विंस में क्या होता है दोस्तों कि एक जो बेबी है ना वो दूसरे बेबी को कंप्रेस कर देता है, और बिल्कुल छोटा स्मॉल, मतलब डेड तो हो ही जाता है वो तो भाई, लेकिन ये प्रेजेंट जरूर रहेगा। वेनिसिंग में प्रेजेंट नहीं रहता, यहाँ पर क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है, तो इसे हम किस नाम जानते हैं, कंप्रेस ट्विन के नाम से जानते हैं। बस अब मुझे आप दो मिनट और दो, इसके बाद में ये टॉपिक आपका खत्म हो गया है। अब हम एक बार इस एमसीक्यूज पे आ जाते हैं। तो मैंने आपको पहले ही बताया भाई फ्रेटर्नल होने के चांसेस, जो फ्रेटर्नल ट्विंस हैं तो आप सीधा सा क्या बताओगे कि फ्रेटर्नल ट्विंस में ज्यादा चांसेस नहीं होंगे। क्यों? फ्रेटर्नल है, फादर की तरफ से है ना, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि फादर के पास तो वैसे भी हमेशा स्पर्म रहते हैं। ये हमेशा किस पे डिपेंड करता है, रिस्क फैक्टर मैंने क्या देखा, मैटरनल साइड से डिपेंड करता है। तो इसका आंसर क्या होगा, There is no greater probability of the twins having twins that in the general population, कि यहाँ पर कोई भी ग्रेटर प्रोबेबिलिटी नहीं है ट्विंस के होने की जनरल पॉपुलेशन में, फ्रेटर्नल ट्विंस होने के कारण, ठीक है। अगर मैटरनल साइड से होता तो चांसेस थे। इसमें देखिए a sonography will confirm if there is a twins pregnancy, बात तो सही है ये, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर ये नहीं है। वो क्वेश्चन ये पूछ रहे कि कितने चांसेस होंगे और वो बता रहे कि सोनोग्राफी करके पता लगाएंगे, भाई तेरा खुद का पता लगाएंगे ना, चांसेस थोड़ी पता लग रहे हैं ये इससे, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दूसरा, there is a 25% probability of having twins, कोई भी चीज 25% यहाँ पर नहीं है, बिल्कुल उसने गलत अपनी तरफ से बताया है। The husband history of the being a twins increase the chances, husband की तरफ से अगर चांसेस ज्यादा है तो दोस्तों कोई फर्क नहीं पड़ता है, हस्बैंड के पास हमेशा स्पर्म ज्यादा ही रहते हैं, दो से एक से ज्यादा स्पर्म ही होते हैं, तो हमेशा मैटरनल जो साइड है दोस्तों वो क्या करती है, डिपेंड करती है। तो लिखो फ्रेटर्नल ट्विंस में, फ्रेटर्नल ट्विंस में, फ्रेटर्नल ट्विंस में, ट्विंस में आगे, या फ्रेटर्नल ट्विंस हिस्ट्री में लिखो, फ्रेटर्नल ट्विंस हिस्ट्री में, में आगे ट्विंस, आगे ट्विंस होने की प्रोबेबिलिटी, होने की प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी कम होती है, कम होती, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ। एक बार सारे क्वेश्चन को रिपीट करते हैं जल्दी जल्दी, एक मिनट से भी कम टाइम में। पहला क्वेश्चन क्या था कि अगर फंडस राइट साइड शिफ्ट हो गया है और बोगी हो गया तो डिस्टेंडेड जो ब्लैडर है उसको शो करेगा। सेकंड में क्या है दोस्तों कि अगर तीसरा दिन है तो तीन फिंगर विथ क्या मिलेगा, नीचे की तरफ मिलेगा। इसके बाद क्या था नेक्स्ट कि लेबर के बाद क्या करने, करते हैं, अर्ली एम्बुलेशन को प्रमोट करते हैं ताकि पेरिफेरल वैसोमोटर जो एक्टिविटी है उसको क्या किया जा सके, प्रमोट किया जा सके। इसमें क्या है दोस्तों कि एंटीपार्टम और पोस्टपार्टम जो पीरियड है उसमें पेल्विक फ्लोर मसल स्ट्रेंथन करती है, केजल एक्सरसाइज उनको क्या किया जाता है, प्रमोट किया जाता है। फॉर्मूला फीडिंग करने वाली मदर को ब्रेस्ट डिस्कम्फर्ट कम करने के लिए हम क्या देते हैं, कवर्ड जो आइस पैक्स हैं वो देते हैं। नेक्स्ट है अगर लेबर के बाद कोई फीमेल लेग में पेन की शिकायत करती है तो उसे हम क्या देते हैं, बेड रेस्ट करने की सलाह देते हैं। नेक्स्ट है कि लेबर के बाद अगर यूट्रस को कॉन्ट्रैक्टेड रखने के लिए किस चीज़ की सलाह देंगे हम, कि रेगुलरली उसको क्या करे दोस्तों, वो मसाज करे। इसके बाद नेक्स्ट है कि अगर कोई एडोलसेंट गर्ल नर्स से ये पूछती है कि अगर उसे कुछ महीने स्पीड नहीं आ रहे हैं तो नर्स उसको ओपन कम्युनिकेशन के लिए पूछना चाहिए कि आपको यहाँ आने का क्या कारण है। इसके बाद अगर प्रेगनेंसी के दौरान कोई फीमेल या कोई फीमेल यह कहती है कि वह प्रेगनेंसी से पहले कुछ ज़्यादा खुश रहती थी तो उसे और ज़्यादा इलोबरेट करने की क्या है ज़रूरत है। और लास्ट जो है दोस्तों वो मैंने आपको अभी जस्ट बताया ही है कि जो फ्रेटर्नल जो ट्विंस हैं, अगर कोई भी फादर अगर फ्रेटर्नल साइड से हिस्ट्री है दोस्तों तो उसका कोई चांसेस यहाँ पे नहीं होते। अगली क्लास में आपको मिलते हैं, सभी अपना ध्यान रखो, स्वस्थ रहो, खुश रहो। Thank you so much.